नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
दोस्तों बीपीएससी के prelims के लिए ये मॉक टेस्ट है और इसमें 150 एमसीक्यूज के माध्यम से आप अपनी तैयारी का इवैल्यूएशन कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला जो प्रश्न है, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस मध्यपाषाणकालीन उत्खनन स्थल से हड्डियों से बनी हुई कलाकृतियां प्राप्त की गई हैं। निम्न में से किस जानवर को मध्यपाषाणकालीन चित्रकला में कहीं भी नहीं दर्शाया गया है। प्रश्न में दो चीजें हैं, एक तो कहाँ से हड्डियों से बनी कलाकृति प्राप्त हुई है और दूसरी चीज की मध्यपाषाणकालीन चित्रकला में किस जानवर को नहीं दर्शाया गया है, ये आपको बताना है। नीचे विकल्प है बरभानपुर यानी वीरभानपुर और सांप, सराय नाहर राय और घोड़ा, महदहा और सांप, इसके बाद आदमगढ़ और घोड़ा, इसके बाद उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज्यादा। इसमें से कौन सा होगा? तो देखिए यहाँ पर जो महदहा और सांप वाला विकल्प है यही होगा। ये महदहा नाम का स्थान है जहां से हड्डियों से बनी हुई कलाकृतियां पाई गई हैं और मध्य पाषाणकालीन जो चित्रकला है उसमें सांप को चित्रित नहीं किया गया है। इसके बाद आगे चलते हैं और ये BILINGUAL series है, दोनों भाषाओं में है तो आपको दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर दूसरा जो प्रश्न है इसमें कहा जा रहा है कि आरंभिक हड़प्पा पुरातात्विक स्थल पादरी और भिराना ये कहाँ पर स्थित है। दो स्थान यहाँ दिए हुए हैं, पादरी है और भिराना है, ये कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। गुजरात और हरियाणा, राजस्थान और हरियाणा, हरियाणा और कच्छ, पंजाब और कच्छ, इसमें विकल्प दिया हुआ है और ई वाला आप जानते हैं पहले की तरह ही है। तो इसमें से हो जाएगा आपका गुजरात और हरियाणा, यानी इसका जो पहला वाला ऑप्शन है वही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि हड़प्पा के प्रसिद्ध उत्खनन स्थलों लोथल और बनावली के खोजकर्ताओं के नाम बताइए। तो यहाँ पर आर डी बनर्जी और जेपी जोशी का नाम है। इसके अलावा एस आर राव और जेपी जोशी है, आर डी बनर्जी और आर एस बिष्ट हैं। इसके अलावा आर एस आर राव और आर एस बिष्ट हैं। मतलब इस प्रकार से ये नाम दिया हुआ है। ये उत्खनन करता है, इतिहासकार हैं। इनमें से कौन से व्यक्ति जो थे वो हड़प्पा के जो लोथल और बनावली क्षेत्र थे उनके खोजकर्ता थे। मतलब लोथल के अलग होंगे और बनावली के अलग होंगे, देखकर बताइए। तो तीसरा वाला जो है इसका डी हो जाएगा, मतलब इसमें आर एस राव या एस आर राव और आर एस बिष्ट, ये दो व्यक्ति यानी इतिहासकार जो है इन्होंने खोज की थी। इसके बाद आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर कहा गया कि ऋग्वैदिक काल की किन नदियों के लिए परुष्णी और अस्किनी नाम का जो शब्द है वो इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पुरुषनी लिखा हुआ है, परुष्णी और अस्किनी। तो परुष्णी शब्द जो है ये किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? ये जो रावी नदी है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। और उसके साथ यहाँ पेयर जो है वो चिनाब का होगा, यानी इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही होगा। यानी अस्किनी नाम जो है वो चिनाब के लिए यूज किया जाता है और परुष्णी जो है वो रावी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दशराग युद्ध ये जो रावी नदी है इसी के तट पर लड़ा गया था। इसके बाद पांचवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। प्रसिद्ध राग ध्रुपद का उल्लेख किस वेद में किया गया है और निम्नलिखित में से वन की पुस्तक किसको कहा जाता है? वन की पुस्तक मतलब फॉरेस्ट बुक, ये किसको कहा जाता है? तो यहाँ दो वेदों के नाम, मतलब वेद और वेद से संबंधित ग्रंथों के नाम दिए हुए हैं। तो सामवेद है और आरण्यक है। आरण्यक का मतलब जिसे अरण्य में लिखा गया हो, अरण्य में लिखा गया हो, ये जंगल में लिखे जाते थे, तो ये चीज़ है। इसके अलावा यजुर्वेद है और आरण्यक है, सामवेद है और उपनिषद है, और यजुर्वेद है और उपनिषद है। तो आप जानते हैं कि संगीत का ज्ञान कहाँ से मिलता है? सामवेद से मिलता है। और अरण्य में लिखी जाने वाली पुस्तक जो है इसे वन की पुस्तक यानी फॉरेस्ट बुक कहा जाता है। तो इसमें से विकल्प कौन सा होगा? समझना आसान है, ए वाला ही होगा। ये सामवेद और आरण्यक वाला पेयर है जो कि इसमें सही माना जाएगा।
इसके बाद छठवें प्रश्न की ओर चलते हैं। छठवें प्रश्न में ये कहा गया है कि ऋग्वेद के तीसरे मंडल का प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किस देवता या देवी से संबंधित है और ऋग्वेद के किस देवता से संबंधित 200 मंत्र प्राप्त होते हैं। मतलब हर देवता के नाम पर कुछ स्तुतियाँ और कुछ मंत्र हैं, तो उसमें से 200 मंत्र अकेले किस देवता के लिए यहाँ पर वर्गीकृत किए गए हैं। और उसके अलावा जो तीसरा मंडल है उसमें गायत्री मंत्र जो लिखा हुआ है, ओम भूर्भुवः स्वः तत् सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, तो यह जो गायत्री मंत्र है ये किस देवता को समर्पित है। यहाँ देख लीजिए सावित्री होगा, वैसे तो ये सूर्य का मंत्र है, गायत्री मंत्र जो है ये सूर्य देव की स्तुति के लिए किया जाता है, तो सावित्री यहाँ पर है और अग्नि होगा, ठीक है। तो छठवें का हो जाएगा सी वाला। नेक्स्ट आगे चलते हैं, सातवें प्रश्न को देखिए। यहाँ पर त्रिमूर्ति का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस स्रोत से लिया गया है ये आपको बताना है, और उसके बाद ये भी बताना है कि निम्नलिखित में से किस स्रोत में भीषण बाढ़ का उल्लेख किया गया है। यहाँ पर दिया हुआ है मैत्रायणी उपनिषद और शतपथ ब्राह्मण, इसके अलावा ऐतरेय ब्राह्मण और शतपथ ब्राह्मण, मैत्रेयनी उपनिषद और ऋग्वेद का दसवां मंडल, इसके अलावा अत्रेय यानी ऐतरेय ब्राह्मण और ऋग्वेद का दसवां मंडल, इस प्रकार से दिया है। और ई वाले विकल्प को आप जानते ही हैं कि उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज्यादा, तो इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। सातवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला। ए का मतलब यह है कि मैत्रेयनी उपनिषद और शतपथ ब्राह्मण, ये वाला जो ऑप्शन है ये सही है। इसके बाद नेक्स्ट आठवें नंबर के प्रश्न को देखिए। प्रश्न संख्या आठ में कहा गया है कि महात्मा बुद्ध ने अपना अंतिम भोजन कहाँ पर किया था। जो चुंद के द्वारा अर्पित, चुंद नाम का एक लोहार या सुनार था, उसके द्वारा अर्पित सूकर माधव नाम का खाद्य पदार्थ ये खाते हैं और उसके बाद ये अतिसार के शिकार हो जाते हैं और अस्सी वर्ष की अवस्था में इनका देहांत हो जाता है। तो ये अंतिम भोजन इन्होंने कहाँ पर किया था और महापरिनिर्वाण के लिए, मतलब जब इन्हें ये ज्ञात हो जाता है कि अब इनकी मृत्यु तय है, तो ऐसे में ये अपने महापरिनिर्वाण के लिए कहाँ पर प्रस्थान करते हैं, उन दो स्थानों का नाम आपको यहाँ पता होना चाहिए। बताइए इसमें से कौन सा पेयर होगा, कुशीनगर और कुशावती, पावा और कुशीनारा, कुशीनगर और कुंडापुर, पावा और वैशाली, या इसमें से कोई नहीं या एक से ज्यादा, इसमें से कौन सा होगा। तो आठवां जो आप देख रहे हैं इसका बी वाला हो जाएगा, पावा और कुशीनगर। पावा नाम के स्थान पर ये अंतिम भोजन करते हैं और कुशीनारा जो स्थान है या कुशीनगर, वहां पर ये प्रस्थान करते हैं अपने महापरिनिर्वाण अर्थात मृत्यु के लिए। इसके बाद नौवें प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि द्वितीय बौद्ध संगीति या सभा, इसका आयोजन किस शासक के शासनकाल में किया गया और चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ पर किया गया। तो आप जानते हैं कि चतुर्थ बौद्ध संगीति जहाँ पर बौद्ध धर्म का दो स्पष्ट मतों में विभाजन हो जाता है, महायान और हीनयान, वह कुंडलवन कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में आयोजित हुई थी। तो यहाँ पर कश्मीर वाला विकल्प तो होगा ही, इसका मतलब यह है कि दो ऑप्शन यहाँ पहले से ही एलिमिनेट हो जाते हैं, बचते हैं ये दोनों। अब इसमें से बताइए, तो इसमें नौवें वाले का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला, कालाशोक और कश्मीर। अब आप जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कालाशोक ये किस डायनेस्टी का रूलर था। इसके बाद दसवें नंबर के प्रश्न की ओर चलते हैं। यहाँ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर का नाम आपको बताना है और उनका प्रतीक क्या था ये भी बताना है। जितने भी चौबीस तीर्थंकर हुए हैं उनके अपने अपने सिंबल हुआ करते थे, तो वो सिंबल भी आपको ज्ञात होने चाहिए। तो तेईसवें तीर्थंकर थे कौन और उनका जो सिंबल था वो क्या था बताइए। तो दसवें का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, पार्श्वनाथ ये थे और बैल इनका सिंबल था, ये आप देख रहे हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर ग्यारहवें नंबर के प्रश्न को देखिए। अच्छा, एक चीज यहाँ पर मिसप्रिंट है, देखिए यहाँ पर दोनों विकल्प हैं, पार्श्वनाथ और बैल है और पार्श्वनाथ और सिंह है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए तेईसवें तीर्थंकर का नाम और प्रतीक चिन्ह पूछा है, पार्श्वनाथ और सर्प होगा, ठीक है। पार्श्वनाथ का सिंबल क्या था, सर्प था। बैल तो आप जानते हैं किसका था।
यहाँ पर बैल की जगह पे सर्प बना लीजिएगा, बाकी सब ठीक है। ग्यारहवें प्रश्न की ओर चलते हैं। यहाँ देखिए कहा गया है कि किस शासक के शासनकाल में सैन्य शिविरों को दी जाने वाली शक्ति को स्कंद वरस कहा जाता था और असीरगढ़ का जो ताम्रपत्र अभिलेख है उसके हिसाब से मौखरी साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है, ये भी आपको बताना है। तो यहाँ पर दो शासकों के नाम दिए हैं, दो प्रश्न का हिस्सा है तो दो शासकों के भी नाम है, हर्षवर्धन और ग्रहवर्मन है, पुलकेशिन द्वितीय और हरिवर्मन, हरिवर्मन मौखरी है। इसके अलावा हर्षवर्धन और सर्ववर्मन है, पुलकेशिन द्वितीय और अवंतीवर्मन है, या उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज्यादा। इसमें से कौन सा होगा? तो देखिए ई वाला होगा, इसका जो ई वाला ऑप्शन है वो करेक्ट होगा। कैसे करेक्ट होगा? देखिए यहाँ पे हर्षवर्धन के अधीन प्रशासन में सैन्य शिविरों को शक्ति दी गई थी जिसे कि स्कंद वरस कहा जाता था। और असीरगढ़ का जो ताम्रपत्र अभिलेख है उसके हिसाब से मौखरी साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक ईशान वर्मन को माना जाता है। देखिए एक सामान्य संस्थापक होता है जो कि नींव रखता है और दूसरा जो है उस वंश की शक्ति को बढ़ाने का काम करता है, तो उसे वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। तो यहाँ पर जो एक्चुअल इसका फाउंडर कहा जा सकता है वो ईशान वर्मन था। इन्होंने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की जो उस समय बहुत ही प्रतिष्ठित होती थी। तो इसके बाद चलते हैं आगे, इसका ई वाला सही था। बारहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने भगवान सोमनाथ के लिए एक स्वर्ण छतरी बनवाई थी? कीर्ति राजा था, त्रिलोचन पाल था, गोगी राजा था या वारप्पा था, या इसमें से कोई नहीं या एक से ज्यादा था? देख लीजिए, तो इसका भी ई वाला ही होगा। ई का मतलब ये हुआ कि उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज्यादा। कहने का मतलब यह है कि वत्स राजा ने भगवान सोमनाथ के लिए एक स्वर्ण छतरी बनवाई थी, यहाँ अगर देखा जाए। और इसके बाद एक मुफ्त भोजनालय जिसे कि सत्तरा कहा जाता था उसको भी इसने स्थापित करवाया था। इस प्रकार की जानकारी यहाँ पर प्राप्त होती है। तेरहवें प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि किस शासक ने अवनी सिंह की उपाधि को धारण किया था और किस शासक ने आर्यावर्त के महाराजाधिराज की टाइटल को एज्यूम किया था। तो यहाँ पर दो शासकों के नाम दिए हैं, महेंद्र वर्मन प्रथम और महेंद्रपाल, सिंह विष्णु और महेंद्रपाल, महेंद्र वर्मन प्रथम और मिहिर भोज और सिंह विष्णु और मिहिर भोज। इसमें से आपको देखकर बताना है और ई वाला विकल्प पूर्ववत है पहले की तरह, देख लीजिए। तो तेरहवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिंह विष्णु और महेंद्रपाल, यानी बी वाला जो इसका है वही सही है। यहाँ अगर आप देखें सिंह विष्णु ने अवनी सिंह यानी जो पृथ्वी का शेर, यहाँ पे अवनी सिंह का मतलब क्या होता है? अवनी सिंह, ये सिंह टाइटल नहीं है बल्कि शेर से संबंधित है। तो अवनी मतलब होता है पृथ्वी और सिंह मतलब होता है शेर, तो पृथ्वी के शेर की टाइटल ये एज्यूम किया हुआ था। और महेंद्रपाल ने आर्यावर्त के महाराजाधिराज, उत्तर भारत के राजाओं के राजा, इसका मतलब ये होता है, इसकी टाइटल को एज्यूम किया था। तो यहाँ दोनों की टाइटल आपको पता होनी चाहिए और इसका अर्थ भी मालूम होना चाहिए। इसके बाद चौदहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि चोल काल में भूस्वामी किसान और कनिष्ठ अधिकारी जो होते थे, कनिष्ठ अधिकारी जो होते थे यानी छोटे स्तर के, उनके लिए किन शब्दों का इस्तेमाल किया जाता था? जो जमीन के मालिक किसान होते थे, मतलब खेतीहर किसान होते थे, उनके लिए कौन सा वर्ड यूज किया जाता था? ये दक्षिण भारत की लैंग्वेज है तो थोड़ी सी अटपटी है, इसे देख लीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कन्युदैयार और उसके साथ लिखा हुआ है पेरुदन, इसके अलावा उलुकुड़ी और पेरुदन, इसके अलावा कन्युदैयार और सिरुतरम और उलुकुड़ी और सिरुतरम, इस प्रकार से ये नाम दिए हैं और ई वाला आप देख ही रहे हैं। तो चौदहवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला, कन्युदैयार और सिरुतरम। इसका जो कन्युदैयार और सिरुतरम वाला है ये परफेक्ट है। इसके बाद पंद्रहवें प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि किस शासक ने अपनी राजधानी शाकंभरी को अजमेर स्थानांतरित किया था और किस शासक ने खजुराहो के प्रसिद्ध लक्ष्मण मंदिर की स्थापना करवाई थी। यहाँ शासकों के नाम आप देख रहे हैं, अजय राज सेकेंड और धंगदेव है, विग्रहराज चतुर्थ और जिन्हें कि बीसल देव भी कहा जाता था, विग्रहराज चतुर्थ और धंगदेव है, अजय राय द्वितीय और यशोवर्मन है, विग्रहराज चतुर्थ और यशोवर्मन है। इसमें से किसका नाम होगा बताइए? तो पंद्रहवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विग्रहराज चतुर्थ और यशोवर्मन। विग्रहराज चतुर्थ और यशोवर्मन यानी सी वाला जो इसका, माफ कीजिएगा, इसका जो डी वाला है वो सही होगा, यहाँ पर डी वाला इसका विकल्प होगा। इसके बाद आगे चलते हैं, सोलहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस शासक के शासनकाल में जारी किए गए सिक्कों पर कमल पर बैठी हुई देवी लक्ष्मी और उनके चार हाथ दर्शाए गए, मतलब चार भुजाओं वाली देवी लक्ष्मी है और कमल आसन पर विराजमान है। कोक्कल प्रथम के शासनकाल में लक्ष्मण राज, लक्ष्मीकर्ण या विजय सिम्हा, या इसमें से कोई नहीं या एक से ज्यादा। तो सोलहवां जो है इसका करेक्ट आंसर होगा ई वाला। ई का मतलब ये हुआ, इसकी व्याख्या देख लीजिए। देखिए गंगे देव के शासनकाल में जो सिक्के जारी होते हैं उस पर कमल पर पैर रखकर बैठी हुई देवी लक्ष्मी के चार हाथ दर्शाए गए हैं और ऊपर दो हाथों में कमल का फूल है और सिक्के की दूसरी तरफ नागरी लिपि में श्रीमद, श्रीमद पद्मावत करके लिखा हुआ है। यहाँ पर थोड़ा सा उच्चारण इसका अशुद्ध दिया हुआ था। फिलहाल इसमें आप देखेंगे तो इसका जो ई वाला है वो सही है। यहाँ शासक का नाम क्या होगा, ये गंगेय देव होगा। इसके बाद सत्रहवें प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर सत्रहवें प्रश्न में कहा गया है कि वाई हिंद की दूसरी लड़ाई महमूद गजनवी और आनंदपाल के बीच में कब लड़ी गई थी और मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच में जो चंदावर का युद्ध है, यहाँ नाम भी बता दिया गया, तो खोजने की आवश्यकता नहीं है। ग्यारह सौ चौरानवे में कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी आपको बताना है। तो बताइए इसमें से कौन सा होगा। पहला वाला आपको पता होना चाहिए, चंदावर वाले दो विकल्प इसमें हैं। तराइन की तो जो लड़ाइयाँ होती हैं वो पृथ्वीराज थर्ड यानी जो राय पिथौरा होते हैं उनके साथ मोहम्मद गोरी की होती है, लेकिन यहाँ पर चंदावर वाला जो युद्ध होता है उसमें जयचंद को उसकी करने की सजा मिलती है। तो ये दो जो इसमें से ऑप्शन है उसी में से आपका सही होगा। देखिए कौन सा है। तो सत्रहवें का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कोई नहीं है, ये दोनों भी नहीं है, इसमें से ई वाला होगा। देखिए वाई हिंद की जो दूसरी लड़ाई है ये महमूद गजनवी और आनंदपाल के बीच में एक हज़ार आठ में लड़ी गई थी और यहाँ कोई भी विकल्प जो है उससे मैच नहीं करता है। और उसके साथ साथ मोहम्मद गोरी और गढ़वाल वंश के शासक जयचंद जो कि कन्नौज का तत्कालीन राजा था, इनके बीच में चंदावर का युद्ध ये ग्यारह सौ चौरानवे में लड़ा गया था और इसमें पराजित होता है। उसके बाद राजपूत शक्ति एकदम से सो जाती है। कहने का मतलब यह है कि पृथ्वीराज चौहान से ही डिक्रीजमेंट होने लगता है और उसके बाद यहाँ तक आते आते अब गोरी का वर्चस्व स्थापित हो जाता है। इसके बाद चलते हैं आगे, अठारहवें प्रश्न को देखते हैं। इसका ई वाला सही था, याद रखिएगा। देखिए अठारहवां जो प्रश्न है इसमें कहा जा रहा है कि गुलाम वंश के किस शासक ने प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में कुतुब मीनार का निर्माण करवाया। काकी इनको इसलिए कहा जाता था क्योंकि ये बड़े ही दयालु और ममतापूर्ण थे। तो इनके याद में कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू करवाया, यहाँ आप जानते हैं किसका नाम होगा, नासिरुद्दीन महमूद, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या इसमें से कोई नहीं। देख लीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कुतुबुद्दीन ऐबक होगा। ये कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में कुतुब मीनार बनवाता है। ये कुतुब मीनार का नाम देकर ये मत समझिएगा कि ये अपने नाम से रखता है, ऐसा नहीं। ये आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं और ये पूरा नहीं करवा पाता है, पूरा करवाने का काम इल्तुतमिश करता है और इसमें कुछ और जो स्थापत्य बनवाने का काम है वो बाद वाले रूलर करते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे, उन्नीसवें प्रश्न को देख लीजिए। किस शासक ने दीवान अंजरात और मतलब यहाँ पे दीवान अंजरात को दीवान अर्ज से अलग कर दिया, यानी दो अलग अलग डिपार्टमेंट बना दिए। तो ऐसा कौन सा रूलर था? कुतुबुद्दीन मुबारक शाह था, जलालुद्दीन खिलजी था, अलाउद्दीन खिलजी था या गयासुद्दीन तुगलक था, या इनमें से कोई नहीं है, एक से ज्यादा है। देख लीजिए। तो उन्नीसवां जो है इसका ई वाला हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि बलबन, ई का विकल्प का इसमें हमने चयन किया है, तो इसका मतलब क्या होगा, बलबन ने दीवान अंजरात जो कि वित्त विभाग होता था उसको दीवान अर्ज यानी सैन्य विभाग से अलग कर दिया। दोनों का काम अलग अलग था तो इसने क्या किया, इन्हें सेपरेट कर दिया। ये काम करने वाला कौन था, बलबन था। इसके बाद आगे चलते हैं, बीसवें प्रश्न को देखिए। किस शासक ने एक नए पैमाइश मानदंड गज सिकंदरी और खातों की लेखा परीक्षा व्यवस्था को प्रारंभ किया? सिंचाई कर यानी जिसे कि शर, शर्ब कहा जाता था, हक ए शर्ब, उसको लगाने वाले पहले सुल्तान का नाम बताइए। तो यहाँ दो अलग अलग जो रूलर हैं उनके नाम पूछे गए हैं। पहले वाले में गज सिकंदरी को शुरू किसने किया था और हक ए शर्ब किसने लगाया था? तो यहाँ सिकंदर लोदी और मोहम्मद बिन तुगलक दिया है, बहलोल लोदी और मोहम्मद बिन तुगलक दिया है, सिकंदर लोदी और फिरोज शाह तुगलक दिया है और बहलोल लोदी और फिरोज शाह तुगलक दिया है और ई वाला पहले की तरह है। तो इसमें से कौन सा होगा? इसका हो जाएगा सी वाला, सिकंदर लोदी और फिरोज शाह तुगलक। यहाँ गेस करना भी आसान है, गज सिकंदरी तो सिकंदर लोदी होगा ही, यहाँ बहलोल लोदी हो नहीं सकता, तो दो ऑप्शन आप अपने आप एलिमिनेट कर सकते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे, इक्कीसवें प्रश्न को देखिए। डच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन कब किया गया और डच लोगों ने सोलह में कहाँ पर अपने पहले कारखाने की स्थापना की, उस जगह का नाम आपको बताना है। पहला कारखाना, इस पर बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो 1601 और मसूलीपट्टनम, 1602 और मसूलीपट्टनम, 1601 और नागपट्टनम और 1602 और नागपट्टनम, इसमें से स्थान कौन सा होगा और डेट कौन सी होगी, देख लीजिए। तो इसका हो जाएगा बी वाला, 1602 और मसूलीपट्टनम, 1602 और मसूलीपट्टनम यानी बी वाला। इसके बाद बाईसवें को देखिए, भारत का पहला छापा खाना यानी जो प्रिंटिंग प्रेस होता है वो कब स्थापित किया गया और मराठों ने सालसेट और बेसिन पर कब कब्जा किया। ये दो अलग अलग चीजें हैं, तो तारीखें आपको बतानी है, यहाँ तारीख दी है, इसमें से कौन सा होगा? तो बाईसवें का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब यह है कि पंद्रह और सत्रह पहला छापा खाना पंद्रह और सालसेट और बेसिन पर मराठों का कब्जा सत्रह इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर तेईसवें को देखिए, जॉब चार्नॉक ने एक अंग्रेजी कारखाने की स्थापना 1690 में कहाँ पर की थी, ये आपको बताना है। और डेनो ने एक ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन कब किया था, वो डेट बतानी है। तो स्थान और डेट बताइए, इसमें से कौन सा होगा? सुतानुती और 1616, बंबई और 1616, सुतानुती और 1614 और बंबई और 1614। यहाँ स्थान और डेट दी हुई है, इसमें से कौन सा होगा? तो तेईसवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, सुतानुती और 1616, ये तारीख है जिस पर कि ये स्थापित होता है और यहाँ जो स्थान का नाम है वो सुतानुती होगा। इसके बाद आगे चलते हैं चौबीसवें प्रश्न की ओर। चौबीसवें में ये कहा गया है कि अडियार का युद्ध ये कब लड़ा गया था और आइक्स ला चैपल, या इसको बहुत ही विचित्र ढंग से लिखा गया है एक्स ला चैपल आप कहते हैं, इसकी संधि कब हुई थी? यहाँ पर अडियार का युद्ध और एक्स ला चैपल की जो संधि हुई थी उसकी डेट आपको पता होनी चाहिए। नीचे तारीखें दी हुई हैं, सत्रह सौ पैंतालीस और सत्रह सौ उनचास, सत्रह सौ छियालीस और सत्रह सौ उनचास, पैंतालीस और अड़तालीस, छियालीस और अड़तालीस, सभी सत्रह वाले रेंज में है, देख लीजिए। तो चौबीसवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब यह है कि सत्रह सौ छियालीस और सत्रह सौ अड़तालीस। इसके बाद पच्चीसवें प्रश्न को देखिए, the economic history of India इस पुस्तक को किसने लिखा है और guilty man of India partition इस पुस्तक को किसने लिखा है। दो अलग अलग जो ऑथर्स हैं उनके नाम आपको बताने हैं। नीचे लिखा हुआ है बी डी तिलक, माफ कीजिएगा बाल गंगाधर तिलक, बीजी तिलक और बी डी सावरकर। इसके बाद सुरेंद्रनाथ बनर्जी और बी डी सावरकर, बाल गंगाधर तिलक और लाला हरदयाल, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और लाला हरदयाल, या इनमें से कोई नहीं या एक से ज्यादा। देख लीजिए, तो एक से ज्यादा हो नहीं सकता। तो पच्चीसवां वाला जो है इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ई वाला, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए the economic history of India ये रमेश चंद्र दत्त की रचना है और guilty man of India partition ये राम मनोहर लोहिया की रचना है। तो यहाँ पर दोनों के नाम आप याद रखिएगा। आगे चलते हैं छब्बीसवें नंबर के प्रश्न को देखिए, समाचार पत्र द मिलाप इसको किसने प्रकाशित किया था और कुदी अरासु ये समाचार पत्र इसको कब प्रकाशित किया गया था। दो अलग अलग इसमें दिए हुए हैं, तो डेट और यहाँ व्यक्ति का नाम आपको बताना है। देख लीजिए छब्बीसवां एम के चांद और उन्नीस सौ सत्ताईस, मदन मोहन मालवीय और उन्नीस सौ सत्ताईस, एम के चांद और उन्नीस सौ नब्बे, मदन मोहन मालवीय और उन्नीस सौ दस, या उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज्यादा। तो इसमें से छब्बीसवें का हो जाएगा सी वाला, यानी एम के चांद और उन्नीस सौ नब्बे, इसकी जो तारीख है वो सी वाली सही है। इसके बाद सत्ताईसवें को देखिए, निम्नलिखित में से किस वायसराय को भारतीय राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा जाता है और Hindustan association of the Pacific coast संस्था को किसने स्थापित किया था, ये आपको बताना है।
यहाँ पर व्यक्ति का नाम दिया है Lord Dalhousie Lala Hardayal, Lord Curzon Lala Hardayal, Lord Dalhousie Sohan Singh Bhakna, Lord Curzon Sohan Singh Bhakna या उपरोक्त में से कोई नहीं है, एक से ज्यादा। इसमें से कौन सा होगा? तो सत्ताईसवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब यह है कि लॉर्ड कर्जन और सोहन सिंह भाकना, ये इसका एग्जैक्ट आंसर होगा। देखिए Hindustan association of the Pacific coast संस्था जो है ये सोहन सिंह भाकना ने 1913 में स्थापित की थी, इसकी डेट भी याद रखिएगा। इसके बाद चलते हैं आगे, अट्ठाईसवें को देखिए। यहाँ पर कहा गया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया और इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, ये आपको बताना है। तो कराची और सुभाष चंद्र बोस का विकल्प दिया है, लाहौर और सुभाष चंद्र बोस, कराची और वल्लभ भाई पटेल, लाहौर और वल्लभ भाई पटेल। तो ये कराची अधिवेशन था कि लाहौर अधिवेशन था, ये बताइए। यहाँ पर इसकी अध्यक्षता किसने की थी और यहाँ पर जो स्थान का नाम है वो आपको बताना है। तो अट्ठाईसवां जो है इसका करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त में से कोई नहीं। इसमें से कोई भी विकल्प जो है वो परफेक्ट मैच नहीं कर रहा है। आप जानते हैं कि सुभाष चंद्र बोस ने कहाँ कहाँ अध्यक्षता की थी। यहाँ पे हरिपुरा और त्रिपुरी में ये चुने जाते हैं। ये कराची वाला जो है और लाहौर वाला क्षेत्र, इसमें ये नहीं चुने जाते हैं। यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस होगा तो एग्जैक्ट इसका उत्तर क्या होगा? ये पैंतालीसवां अधिवेशन था कांग्रेस का, पैंतालीसवें नंबर का था और इसमें जो डेट है वो 1929 यानी उन्नीस सौ उनतीस की है और यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू के अध्यक्षता में इसको आयोजित किया जाता है। यहाँ पर पूर्ण स्वराज का लक्ष्य रखा जाता है, रावी के तट पर यह होता है और वहीं पर स्वतंत्रता की जो तारीख है वो डिक्लेयर की जाती है छब्बीस जनवरी और इसीलिए संविधान को इसी दिन लागू किया गया था क्योंकि पंद्रह अगस्त पहले से ही आज़ादी के दिन के तौर पर अधिकृत हो चुका था। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर उनतीसवें प्रश्न को देखिए। लंदन इंडियन एसोसिएशन और ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की गई थी और किसके द्वारा की गई थी आपको बताना है। चितरंजन चितरंजन दास के द्वारा, महात्मा गांधी के द्वारा, मदन मोहन मालवीय के द्वारा, रास बिहारी बोस के द्वारा। इसमें से किसका नाम होगा देख लीजिए। तो 29 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ई वाला। इसमें से कोई भी व्यक्ति नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दादा भाई नौरोजी ने लंदन इंडियन एसोसिएशन और ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की थी। यहाँ पर जो नाम होगा वो किसका होगा? दादा भाई नौरोजी का होगा। इसके बाद आगे चलते हैं तीसवें प्रश्न की ओर। किस स्वतंत्रता सेनानी को मास्टर दा के नाम से जाना जाता है और गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? तो आप जानते हैं कि मास्टर दा के नाम से यहाँ पे जाना जाता है सूर्य सेन को। और यहाँ डेट आपको पता होनी चाहिए गांधी इरविन पैक्ट की, उस डेट को देख लीजिए। इसमें से कौन सी होगी? तो तीसवें का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी वाला, यानी सूर्य सेन और पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस, ये वाली डेट। इसके बाद आगे चलते हैं इकतीसवें को देखिए। इसमें कहा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को पहली बार गाया गया था और यह अधिवेशन कब आयोजित किया गया था, वो डेट भी आपको बतानी है। तो इकतीसवां देख लीजिए, ये कलकत्ता अधिवेशन था अठारह सौ छियानवे का। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को पहली बार यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो बारहवां अधिवेशन था, ये बारहवें नंबर का था, यहाँ पर गाया जाता है। और आप जानते हैं कि ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है और बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा इसकी रचना की गई है। आनंद मठ नाम का जो उपन्यास है उसमें इसका जिक्र मिलता है और दिखाया जाता है कि संन्यासी विद्रोह, जो संन्यासी रिबिलियन होता है, उसमें सन्यासियों का दस्ता इसी गीत को गाते हुए अपनी ध्वजा लेकर जुलूस निकालता है। इसके बाद आगे चलते हैं, ये कलकत्ता अधिवेशन था और डेट कौन सी है, 1896। इसके बाद 32 को देखिए, गदर पार्टी के संस्थापक का नाम बताइए, किसके द्वारा all India depressed class college की या एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। यहाँ पर गदर पार्टी के संस्थापक और all India depressed class association की स्थापना के जो करता है उसके नाम आपको बताने हैं, देख लीजिए।
देखिए यहाँ पर दिया हुआ है वासुदेव बलवंत फड़के और जगजीवन राम, लाला हरदयाल और जगजीवन राम, वासुदेव बलवंत फड़के और बी आर अंबेडकर, लाला हरदयाल और बी आर अंबेडकर। इसमें से किसका विकल्प होगा? ये सरल है, इसे आप देखकर भी पता लगा सकते हैं। ये लाला हरदयाल और बी आर अंबेडकर थे, यानी गदर पार्टी के लिए लाला हरदयाल और ये डिप्रेस्ड क्लास के लिए बी आर अंबेडकर। इसके बाद तैंतीसवें प्रश्न को देखिए, आजाद हिंद फौज की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? यहाँ डेट दी हुई है nineteen forty one Singapore, nineteen thirty nine Singapore, nineteen forty one Japan और 1939 जापान, या इसमें से कोई नहीं, देख लीजिए। तो 33 जो है इसका करेक्ट आंसर होगा ए वाला ही, यानी 1941 और सिंगापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 को देखिए, कलकत्ता कारपोरेशन एक्ट ये कब पारित किया जाता है और तिब्बत में यंग हस्बैंड मिशन ये कब शुरू किया गया था, ये भी आपको बताना है। तो दो अलग अलग तारीखें हैं, इसमें से देखकर बताइए चौंतीसवें का कौन सा होगा। तो चौंतीसवें का हो जाएगा सी वाला, ये अठारह सौ निन्यानवे की तारीख है और 1904 की, यानी कलकत्ता कारपोरेशन एक्ट का जो डेट है वो 1899 है, अठारह सौ निन्यानवे है, और यंग हस्बैंड मिशन का जो डेट है वो 1904 है। इसके बाद पैंतीसवें प्रश्न को देखते हैं, इसमें कहा गया कि किस वायसराय के शासनकाल में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया गया और भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कब स्थानांतरित की गई, ये आपको बताना है। तो लॉर्ड रिपन और 1912 दिया है, लॉर्ड कर्जन और 1913 दिया है, लॉर्ड रिपन और 1914, कर्जन और 1910, या इसमें से कोई नहीं है, एक से ज्यादा देख लीजिए। तो पैंतीसवां जो है इसका ई वाला हो जाएगा, इसमें से कोई भी विकल्प जो है वो परफेक्टली मैच नहीं करता है। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो है वो समाप्त होता है अठारह सौ बयासी में, यहाँ जो डेट है उसकी 1882 है, और भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित होती है 1911 में। ये अलग अलग तारीखें हैं, तो यहाँ स्थान का नाम दिया हुआ है, ये कुछ आपने देखा। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ पर कहा गया है छत्तीसवें में कि भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील का नाम बताइए और भारत में स्थित किस जलप्रपात को नियाग्रा प्रपात के रूप में जाना जाता है, मतलब इंडिया का नियाग्रा प्रपात कहा जाता है, ये आपको बताना है। तो उदय सागर झील और चित्रकूट जलप्रपात, गोविंद सागर झील और चित्रकूट जलप्रपात, उदय सागर झील और दूध सागर जलप्रपात और गोविंद सागर झील और दूध सागर, इसमें से कौन सा होगा? छत्तीसवें को आप देख रहे हैं तो इसका बी वाला हो जाएगा। ये गोविंद सागर झील है जो कि सबसे बड़ी कृत्रिम झील है और चित्रकूट जलप्रपात जो है इसको भारत का नियाग्रा कहा जाता है, तो इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद चलते हैं आगे, सैंतीसवें को देखिए, माता टीला बांध परियोजना और कालागढ़ बांध परियोजना ये किन नदियों पर बनी हुई है? नदी घाटी परियोजनाओं पर, मतलब किन नदियों पर बने हैं, किन राज्यों को लाभ देते हैं, इस प्रकार के प्रश्न बनते हैं, इनको जियोग्राफी में तैयार रखिएगा। देखिए राप्ती नदी है और यमुना है, सोन नदी है और कोसी है, राप्ती और गोमती है, सोन और ब्रह्मपुत्र है, इसमें से कौन सा पेयर करेक्टली मैच करेगा? तो देखिए इसमें से कोई नहीं है, इसका ई वाला हो जाएगा। ई का मतलब यह है कि इसमें से कोई भी मैच नहीं कर रहा है। माता टीला बांध परियोजना ये बेतवा नदी पर बनी हुई है और कालागढ़ बांध परियोजना जो है ये रामगंगा पर बनी हुई है, मतलब माता टीला को आप बेतवा से मिलाएंगे और कालागढ़ को रामगंगा से, तो यहाँ कोई भी विकल्प यहाँ पे करेक्टली मैच नहीं होता है। इसके बाद आगे चलते हैं अड़तीसवें को देखिए, डिब्रूगढ़ और कुरनूल किन नदियों के तट पर बसे हुए हैं? यहाँ नदियों के नाम आपको बताने हैं, भागीरथी और तुंगभद्रा, ब्रह्मपुत्र और तुंगभद्रा, भागीरथी और सतलज, ब्रह्मपुत्र और सतलज, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज्यादा, यहाँ विकल्प आप देख लीजिए। तो अड़तीसवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, यानी ब्रह्मपुत्र और तुंगभद्रा, यानी डिब्रूगढ़ जो है ये ब्रह्मपुत्र के तट पर बसा हुआ है और कुरनूल जो है ये तुंगभद्रा के तट पर बसा हुआ है। ये हम यहाँ पर आपने देखा, ये पूर्वोत्तर वाला हो गया और ये साउथ का हो गया। इसके बाद थर्टी नाइन को देखिए, यहाँ पर कहा गया देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा तथा चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ पर स्थित है? दो अलग अलग स्थानों के नाम आपको बताने हैं। तो इंदौर और कोलकाता होगा, जयपुर और कोलकाता होगा, इंदौर और लखनऊ होगा या जयपुर और लखनऊ होगा, इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा? तो 39 जो है इसका करेक्ट आंसर होगा सी वाला, ये इंदौर और लखनऊ होगा। यहाँ पर जो तारीख इसमें स्थान के नाम दिए हैं, इंदौर और लखनऊ होगा। इंदौर के होलकर अगर आप ऐसे भी याद करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, और बाकी इसमें दूसरा वाला आपको पता होना चाहिए।
इसके बाद आगे चलते हैं। जो चालीसवें नंबर का प्रश्न है, इसे देखिए, दक्षिण पूर्व रेलवे जोन और दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, ये आपको बताना है। तो सिकंदराबाद और भुवनेश्वर, कोलकाता और भुवनेश्वर, सिकंदराबाद और बिलासपुर, कोलकाता और बिलासपुर, या उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज्यादा, इसमें से कौन सा विकल्प होगा देख लीजिए। तो चालीसवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला, यानी कोलकाता और बिलासपुर, इसमें से जो विकल्प है डी वाला वो परफेक्ट होगा। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ इकतालीसवें प्रश्न को देख लीजिए, नेशनल सीस्मिक प्रोग्राम को कब शुरू किया गया था और नेशनल सीस्मिक प्रोग्राम का शुभारंभ किस राज्य में किया गया है ये भी आपको बताना है। तो यहाँ तारीखें दी हुई हैं, इसमें से कौन सा होगा? इकतालीसवें का हो जाएगा बी वाला। देखिए यहाँ बहुत सारी तारीखें हैं, बी वाला सही है, बारह अक्टूबर दो हज़ार सोलह और ओडिशा, इसका जो डेट है वो बारह अक्टूबर दो हज़ार सोलह है और स्थान का नाम ओडिशा है। इसके बाद बयालीसवें को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बांग्लादेश की सीमा को स्पर्श नहीं करता है और निम्नलिखित में से कौन सा राज्य म्यांमार की सीमा को स्पर्श नहीं करता है। यहाँ पर जो नहीं करते हैं उनको बताना है। तो मिजोरम और अरुणाचल, त्रिपुरा और नागालैंड, असम और मणिपुर, मणिपुर और सिक्किम, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज्यादा। तो देखिए इसका डी वाला सही होगा, यानी मणिपुर और सिक्किम, ये दोनों जो है यहाँ पर सही पेयर के तौर पर चुने जाएंगे। यानी बांग्लादेश की सीमा को न स्पर्श करने वाला राज्य कौन सा है? मणिपुर है, और म्यांमार की सीमा को स्पर्श न करने वाला राज्य सिक्किम है। बांग्लादेश की सीमा को स्पर्श करने वाले जो राज्य हैं उसमें मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल आते हैं, जबकि म्यांमार की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्यों में अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम आते हैं। तो यहाँ इस प्रकार से आप याद रखिएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, ये मैप बेस्ड क्वेश्चन है, तो अगर आप मानचित्र ध्यान से देखते हैं तो आराम से कर लेंगे। तिरालीसवें प्रश्न में कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में नीलगिरी पर्वतमाला विस्तृत नहीं है और सतपुड़ा श्रेणी किन दो नदियों के बीच में स्थित है। यहाँ पर दो अलग अलग चीजें आपको बतानी है। तो आंध्र और कृष्णा तथा, तथा चेनाब दिया हुआ है, केरल तथा कृष्णा और राप्ती दिया है, आंध्र और नर्मदा और ताप्ती दिया है, केरल, नर्मदा और कृष्णा दिया हुआ है। ऐसे आप देख रहे हैं, मतलब दो नदियों के नाम इसलिए दिए हैं कि उनके बीच में ये जो सतपुड़ा श्रेणी है ये स्थित है। तो देखकर बताइए कौन सा होगा। तिरालीसवें को आप देख रहे हैं, इसका सी वाला होगा, यानी आंध्र प्रदेश में नीलगिरी पर्वतमाला नहीं विस्तृत है, सी वाला आप देख रहे हैं, और नर्मदा और ताप्ती के बीच में ये जो सतपुड़ा रेंज है ये स्थित है। इसके बाद चौवालीसवें को देखिए, शिवराय की पहाड़ियां और डालमा पहाड़ियां ये किन, किन राज्यों में पाई जाती हैं? तो शिवराय और डालमा ये कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु और झारखंड, महाराष्ट्र और झारखंड, तमिलनाडु और अरुणाचल, महाराष्ट्र और अरुणाचल, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज्यादा, देख लीजिए। तो चौवालीसवां जो है इसका ए वाला सही होगा, यानी तमिलनाडु और झारखंड, ये पहला वाला सही है। इसके बाद पैंतालीसवें को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा पश्चिमी कामेंग जिले को ल्हासा से जोड़ता है और मुलिंगला दर्रा ये किस राज्य में स्थित है, ये भी आपको बताना है। तो यहाँ पे बॉम्डीला दर्रा मतलब पश्चिमी कामेंग जिले को ल्हासा से जोड़ने वाला दर्रा, यहाँ पे बॉम्डीला होगा, जेलेपला होगा, बॉम्डीला होगा या जेलेपला होगा, इस प्रकार से विकल्प दिए हैं। तो पहला जो विकल्प है उसमें बॉम्डीला दर्रा और हिमाचल दिया है, दूसरे वाले जो, जो विकल्प है उसमें जेलेपला और हिमाचल दिया है, तीसरे वाले में बॉम्डीला और उत्तराखंड दिया है और चौथे वाले में जेलेपला और उत्तराखंड दिया है। बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो 45 को आप देख रहे हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बॉम्डीला और उत्तराखंड। यहाँ पर जो जोड़ने वाला दर्रा है वो बॉम्डीला है और मुलिंगला कहाँ पे है? ये उत्तराखंड में। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ छियालीसवें को देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य की तटीय रेखा सबसे लंबी है? जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में स्थित है, ये भी आपको बताना है। तो महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल, कर्नाटक और पश्चिम बंगाल, आंध्र और महाराष्ट्र, ओडिशा और महाराष्ट्र। यहाँ पे तटरेखा किसकी सबसे ज्यादा लंबी है ये आपको बताना था। तो बताइए इसमें से कौन सा होगा। यहाँ पर छियालीसवें का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा, यहाँ अगर आप देखें ध्यान से तो इसका सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब ये है कि आंध्र और यहाँ जो महाराष्ट्र वाला ऑप्शन है वो सही है, आंध्र और महाराष्ट्र वाला विकल्प होगा। यहाँ अगर देखा जाए तो क्रम से अगर देखें तो आंध्र होगा, उसके बाद महाराष्ट्र होगा, उसके बाद ओडिशा होगा, फिर कर्नाटक होगा, ये कुछ चीजें हैं। इसके बाद सैंतालीसवें को देखिए, यहाँ पर कहा गया है कि वन उत्पादकता केंद्र तथा वन शिक्षा निदेशालय ये कहाँ पर स्थित है? भोपाल और देहरादून, रांची, देहरादून, भोपाल और जबलपुर, रांची और जबलपुर, या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा रांची और देहरादून, यानी बी वाला इसका परफेक्ट है। इसके बाद आगे चलते हैं अड़तालीसवें को देखिए, तपोवन विद्युत परियोजना और स्यूल जल विद्युत परियोजना ये किन राज्यों में स्थित है? तो ओडिशा और जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर, ओडिशा और हिमाचल, उत्तराखंड और हिमाचल, या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा। यहाँ विकल्प आप देख रहे हैं, तो इसका डी वाला हो जाएगा उत्तराखंड और हिमाचल, इसका विकल्प होगा उत्तराखंड और हिमाचल, यानी जो इसका डी वाला विकल्प है वो सही है। देखिए तपोवन जल विद्युत परियोजना ये उत्तराखंड का जो चमोली जिला है वहां पर स्थित है और सिउल जल विद्युत परियोजना ये हिमाचल प्रदेश का जो चंबा जिला है वहां पर स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49 को देखिए, चेरनोबिल परमाणु आपदा किस देश में घटित हुई थी और अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस सोसाइटी का मुख्यालय कहां पर स्थित है ये आपको बताना है। तो चेरनोबिल कहां पर हुई थी? यूक्रेन में हुई थी, आपको पता है, लेकिन यहाँ पर रेड क्रॉस सोसाइटी का जो हेडक्वार्टर है वो आपको पता होना चाहिए। तो नीचे जो विकल्प दिए हैं उसमें से बताइए। 49 का करेक्ट आंसर हो जाएगा यूक्रेन और जेनेवा, यानी यहाँ रेड क्रॉस जो सोसाइटी है उसका मुख्यालय जेनेवा में, सी वाला इसका सही है। इसके बाद आगे चलते हैं पचासवें की ओर। यहाँ पर सेमांग और माओरी जो जनजातियां होती हैं वो कहाँ पाई जाती हैं आपको बताना है। तो मोरक्को और न्यूजीलैंड, मलेशिया और न्यूजीलैंड, मोरक्को और श्रीलंका, या मलेशिया और श्रीलंका, या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। इसमें आप देख लीजिए, तो इसका पचासवें का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा, यानी मलेशिया और न्यूजीलैंड। यहाँ जो जनजातियों का है सेमांग का मलेशिया और माओरी का न्यूजीलैंड। इसके बाद इक्यावनवें को देखिए, यहाँ पर फिर पॉलिटी आ गया। तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत सिक्किम राज्य के संबंध में विशेष उपबंध दिए हुए हैं और किस अनुच्छेद के अंतर्गत मिजोरम राज्य के संबंध में विशेष उपबंध दिए हुए हैं? तो सिक्किम और मिजोरम के जो उपबंध हैं वो आपको पता होने चाहिए और किस अनुच्छेद में वर्गीकृत है ये आपको मालूम होना चाहिए। तो अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर च और अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर झ है, या इसमें अगर आप देखिए च झ का मतलब ये है, इसको आप अंग्रेजी में अगर देखें तो ये यफ और आई के तौर पर देखा जाएगा। इसके बाद अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ज है और अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर झ है, इसी क्रम में ये चार दिए हुए हैं, इन्हें आप देख रहे हैं। और उसके बाद ई वाला ऑप्शन भी है, यानी इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला होगा, यानी आर्टिकल 371 एच और 371 जी, यानी तीन सौ इकहत्तर च और तीन सौ इकहत्तर छ, ये इसका सही होगा, अर्थात डी वाला। इसके बाद आगे चलते हैं, माफ कीजिएगा यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक है, ये सी वाला इसका सही है, डी वाला नहीं सही होगा क्योंकि यहाँ वर्गीकरण को ध्यान से देखना है। तीन सौ इकहत्तर एफ और तीन सौ इकहत्तर जी इसका जो विकल्प है वो सही होगा, सी वाला, यानी च और छ वाला। यहाँ पे ज और ज, जो झ वाला ऑप्शन है वो सही नहीं होगा। इसके बाद चलते हैं आगे, इसका सी सही था। बावनवें को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस विषय को संघ सूची में शामिल नहीं किया गया है और निम्नलिखित में से किस विषय को राज्य सूची में शामिल नहीं किया गया है। तो संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची के जो विषय हैं वो आपको पता होने चाहिए। फिलहाल यहाँ पर कौन सा होगा, तो इसमें से अगर आप देखें रक्षा उद्योग और पुलिस दिया है, रेल और मादक लिकर दिया हुआ है यानी जो शराब होती है, और इसके अलावा निगम कर और मत्स्यन दिया है और पथ कर और बीमा दिया हुआ है यानी टोल टैक्स और इंश्योरेंस। तो इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा, ये वाला विकल्प भी है। देखिए इसमें से जो ये टोल टैक्स और इंश्योरेंस वाला है ये वाला सही होगा, यानी डी वाला, पथकर और बीमा। नेक्स्ट मतलब राज्य सूची जो है इसका पथकर से संबंध होगा और संघ सूची का जो संबंध है यहाँ बीमा से होगा। इसके बाद तिरपनवे को देखिए, यहाँ पर कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस संशोधन अधिनियम के द्वारा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया और निम्नलिखित में से किस संशोधन अधिनियम के द्वारा लोकसभा और विधानसभा चुनाव में मतदान की उम्र 21 साल से घटाकर 18 साल कर दी गई। यहाँ दोनों ही जो अमेंडमेंट एक्ट है वो आपको बताने हैं। तो एक सौ एकवां संशोधन 2016 और बासठवां संशोधन उन्नीस सौ नवासी, इसी प्रकार से एक, एक सौ तीनवां जो अमेंडमेंट है वो 2019 वाला और बासठवां संशोधन उन्नीस सौ नवासी वाला, एक सौ एकवां संशोधन अधिनियम 2016 और चौंसठवां उन्नीस सौ नब्बे, 103वां 2019 और चौसठवां 1990, या इसमें से कोई नहीं। देख लीजिए, तो ये पेयर बना हुआ है, इसे आप देख लीजिए। यहाँ एक जो प्रश्न था इसमें कहा गया था कि मतदान की उम्र लोकसभा और विधानसभा चुनाव में 21 से घटाकर 18 की गई, ये पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया, इस प्रकार से ये दिया हुआ है। तो तिरपनवे का करेक्ट आंसर ई वाला हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, इसमें से जितने दिए हैं सब के सब निकम्मे हैं। सही क्या है? देखिए 102वां जो संशोधन अधिनियम था 2018 का, ये 2018 का है, इसके द्वारा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा मिलता है। और इकसठवां संशोधन अधिनियम जो उन्नीस सौ नवासी का था उसके द्वारा लोकसभा और विधानसभा चुनाव में मतदान की उम्र को इक्कीस साल से घटाकर अठारह साल कर दिया गया था। यहाँ दो अलग अलग तारीखें हैं, मतलब जो अगला वाला है उसका क्या होगा, वो इकसठवां है और उसकी जो डेट है वो उन्नीस सौ नवासी है। इस प्रकार से ये है और इसमें से कोई भी पेयर मैच नहीं कर रहा है। इसके बाद चलते हैं आगे, चौवनवे को देख लीजिए। यहाँ कहा गया कि तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा संविधान में किस अनुसूची को जोड़ा गया है और बारहवीं अनुसूची में वर्तमान में नगर पालिकाओं से संबंधित कितने विषय हैं ये भी आपको बताना है। तो यहाँ ग्यारहवीं अनुसूची और उनतीस दिया है, बारहवीं दिया है और उनतीस दिया है, ग्यारहवीं और अठारह, बारहवीं और अठारह या उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से ज्यादा। देख लीजिए, तो चौवनवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला, यानी ग्यारहवीं अनुसूची और अठारह, इसमें से जो ग्यारहवीं अनुसूची और अठारह वाला विकल्प है वो सही होगा। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर पचपनवे को देखते हैं। इसमें कहा गया कि राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति तथा एकल नागरिकता के संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। तो ऑस्ट्रेलिया और कनाडा, आयरलैंड और कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन, आयरलैंड और ब्रिटेन या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा, इसमें विकल्प दिए हुए हैं, देखकर बताइए। तो पचपनवा जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आयरलैंड और ब्रिटेन, इसका जो ये वाला ऑप्शन है आयरलैंड और ब्रिटेन वाला डी वाला, ये सही है। इसके बाद चलते हैं आगे, छप्पनवे को देखिए। छप्पनवे में कहा गया है कि कौन सा अधिकार मूल अधिकार नहीं है, समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के खिलाफ अधिकार या सांविधिक उपचारों का अधिकार, या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा। मूल अधिकार इसमें से कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा, मतलब कहने का तात्पर्य है कि ये जितने भी हैं सभी मौलिक अधिकारों की श्रेणी में आते हैं। समता का अधिकार अगर देखा जाए तो चौदह से अठारह अनुच्छेद आता है। स्वतंत्रता का अधिकार अगर देखें तो उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस से लेकर बाईसवें अनुच्छेद तक आता है। शोषण के खिलाफ अगर देखें तो तेईस से लेकर चौबीस तक, और सांविधिक उपचारों का अगर देखा जाए तो बत्तीसवां है। इस प्रकार से है, तो इसका ई वाला सही होगा। इसके बाद सत्तावनवें को देखिए, राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन होता है और राष्ट्रीय एकता परिषद में प्रधानमंत्री के द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं ये आपको बताना है। तो राष्ट्रपति और सात सदस्य दिया है, प्रधानमंत्री और सात सदस्य दिया है, राष्ट्रपति और नौ सदस्य दिया है और प्रधानमंत्री और नौ सदस्य दिया है। इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। तो जो सत्तावनवा है इसका करेक्ट आंसर होगा बी वाला, यानी प्रधानमंत्री और सात सदस्य, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद अट्ठावनवे को देखिए, नेशनल पीपुल्स पार्टी और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, इसके चुनाव चिन्ह क्या है आपको बताना है। घड़ी, फूल और घास, पुस्तक, फूल और घास, घड़ी तथा सीलिंग फैन, पुस्तक तथा सीलिंग फैन या उपरोक्त में से कोई नहीं, इसमें से कौन सा होगा? तो अट्ठानवे को आप देख रहे हैं, इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, यानी पुस्तक, फूल और घास। पुस्तक जो है ये नेशनल पीपुल्स पार्टी का हो जाएगा और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस का जो है वो फूल और घास हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका बी सही होगा। जो उनसठवें नंबर का प्रश्न है उसको देखिए, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, इसमें एक अध्यक्ष के अतिरिक्त कितने सदस्य होते हैं आपको बताना है और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष कौन होता है ये भी आपको बताना है। तो नौ यहाँ पर अतिरिक्त सदस्य होते हैं, लोकसभा अध्यक्ष इसका पदेन अध्यक्ष होता है, या फिर नौ सदस्य होते हैं और प्रधानमंत्री यहाँ पे पदेन अध्यक्ष होता है। ग्यारह होते हैं, लोकसभा अध्यक्ष होता है, या ग्यारह होते हैं और प्रधानमंत्री होता है। इसमें से कौन सा विकल्प होगा? तो देखिए यहाँ पर नौ सदस्य होते हैं और इसका जो पदेन अध्यक्ष है वो प्रधानमंत्री होता है, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है।
इसके बाद चलते हैं आगे, उनसठवें को आपने देखा, साठवें प्रश्न की ओर। साठवें में कहा गया है कि महानदी जल विवाद न्यायाधिकरण, इसकी स्थापना कब की गई थी और इससे संबंधित राज्यों के नाम बताइए। तो 2018 उड़ीसा और आंध्र, 2010 उड़ीसा और आंध्र, या 2018 उड़ीसा और छत्तीसगढ़, 2010 उड़ीसा और छत्तीसगढ़, या इसमें से कोई नहीं या एक से ज़्यादा। तो आप जानते हैं कि उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के बीच का विवाद है और यहाँ 2018 में इसकी स्टैब्लिशमेंट की गई थी, तो इसका जो डे यहाँ पे सही विकल्प होगा वो सी वाला होगा। इसके बाद चलते हैं आगे, 61 को देख लीजिए। इसमें कहा जा रहा है कि वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था के द्वारा जारी की जाती है और वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2020 में भारत की पोजीशन क्या है, यानी यहाँ पर जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है उसके बारे में कहा जा रहा है। भारत का रैंक भी इसमें बताना है आपको। तो विश्व आर्थिक मंच इसको जारी करता है, एक सौ बारहवां स्थान भारत का है, या रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ये संस्था इसको जारी करती है और एक सौ बारहवां पोजीशन है भारत का, या फिर विश्व आर्थिक मंच इसे जारी करता है और एक सौ इक्कीसवें स्थान पर भारत है, या वही रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और एक सौ इक्कीसवां, इसमें से कौन सा होगा? तो इकसठवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी इसको जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है वो जारी करता है और एक सौ बारहवीं रैंक ये हमारे देश की है। ये हमने देखा। अब इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ पर जो बासठवें नंबर का प्रश्न है उसको देखिए। तेल कंपनियों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा करने के लिए किस समिति का गठन किया गया और निम्नलिखित में से कौन सी समिति या आयोग शैक्षणिक सुधार से संबंधित है? यहाँ देख लीजिए, आबिद हुसैन समिति और नरसिंहम समिति है, बीके चतुर्वेदी समिति है और नरसिंहम कमेटी है, आबिद हुसैन कमेटी और कोठारी कमीशन है, या बीके चतुर्वेदी कमीशन और कोठारी कमीशन है, इसमें से कौन सा होगा? देख लीजिए। तो बासठवां जो है इसका डी हो जाएगा, यानी बीके चतुर्वेदी समिति और कोठारी कमीशन जो इसका विकल्प है वो सही है। कहने का मतलब क्या है, देखिए बीके चतुर्वेदी समिति जो है इसकी डेट है 2008। इसके बाद नरसिंहम समिति की अगर यहाँ देखा जाए, मतलब नरसिंहम समिति के बारे में अगर देखा जाए तो ये बैंकिंग सुधार से जुड़ी हुई है। आबिद हुसैन कमेटी को अगर देखा जाए तो जो छोटे पैमाने के उद्योग होते हैं यानी लघु उद्योग होते हैं उनसे संबंधित एडवाइस देने के लिए इसका गठन किया गया था। तो इस प्रकार से अलग अलग समितियां हैं, उनका काम है। यहाँ पर फिलहाल डी वाला होगा। इसके बाद तिरसठवें को देखिए, तिरसठवें में कहा गया है कि आर्थिक सहयोग और विकास संगठन पेट्रोलियम निर्यातक, यहाँ दो अलग अलग चीजें हैं, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन और पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन यानी ओपेक, इन दोनों का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, यानी दोनों का दो जगह मुख्यालय है। यहाँ लिखा हुआ है जकार्ता और वियना, या पेरिस और वियना, जकार्ता और सिंगापुर, या पेरिस और सिंगापुर, या इसमें से कोई नहीं या एक से ज्यादा। देख लीजिए, तो तिरसठवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, यानी पेरिस और वियना, इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो पेरिस और वियना होगा। इसके बाद चौंसठवें को देखिए, इब्सा की स्थापना कब की गई थी आपको बताना है, और बिम्स्टेक की स्थापना 1997 में कितने देशों के द्वारा की गई थी ये आपको बताना है। 6 जून 2003 और तीन देशों के द्वारा की गई थी, 6 मई 2002 और तीन देश थे, 6 जून 2003 और चार देश थे, 6 मई 2002 और चार देश थे, या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा, इसमें से कौन सा होगा? तो इसका सी वाला हो जाएगा, 6 जून 2003 और चार देश इसमें शामिल थे, यानी इसका जो विकल्प है वो कौन सा होगा, सी वाला होगा। देखिए इब्सा का यहाँ पे अगर इसमें सदस्यों की बात की जाए तो भारत, ब्राजील और साउथ अफ्रीका ये इसमें शामिल थे। और इसके बाद अगर यहाँ देखें इब्सा का वैसे भी आप देखें तो आई बी एस ए के तौर पे इसे यहाँ पे अंग्रेजी वाले में दर्शाया गया है, तो इसमें देशों के नाम आप स्पष्ट तौर पे देख पा रहे हैं। और बिम्स्टेक के बारे में अगर देखा जाए तो इसमें सदस्य देशों में भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका और थाईलैंड ये सब दिखाई देते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे पैंसठवें को, स्टार्टअप इंडिया अभियान और स्टैंड अप इंडिया योजना, इसको कब शुरू किया गया था? दोनों अलग अलग योजनाएं हैं, डेट अलग अलग दी हुई है, 26 जुलाई 2017 और 5 मार्च 2015, 16 जनवरी 2016 और 5 अप्रैल 2015, छब्बीस जुलाई 2017 और पाँच मार्च 2016 या सोलह जनवरी 2016 और पाँच अप्रैल 2016 इस प्रकार से दिया हुआ है, देखकर बताइए। तो इसका हो जाएगा डी वाला, सोलह जनवरी, यहाँ जो देख रहे हैं आप, सोलह जनवरी 2016 और पाँच अप्रैल 2016 ये इसकी डेट। इसके बाद चलते हैं आगे, छाछठवें को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि कौन सी कंपनी महारत्न नहीं है, महारत्न कंपनी का दर्जा उसको नहीं प्राप्त है और उस कंपनी की स्टैब्लिशमेंट कब की गई थी वो डेट आपको बतानी है। तो यहाँ इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड का नाम दिया है, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन का नाम दिया है, यानी एनटीपीसी के बारे में कहा जा रहा है। इसके बाद oil and natural gas corporation यानी ओएनजीसी के बारे में कहा गया है और भारत इलेक्ट्रिकल लिमिटेड और उसकी डेट दी हुई है। तो इसमें से कौन सा होगा, छाछठवें को आप देख रहे हैं, इसका डी हो जाएगा। देखिए भारत इलेक्ट्रिकल लिमिटेड और उन्नीस सौ चौवन, इसे महारत्न का दर्जा नहीं प्राप्त है और ये स्टैब्लिशमेंट इस पर जो की गई थी उसकी डेट उन्नीस सौ चौवन की। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ पर जो अगला प्रश्न है उसमें कहा जा रहा है 67 नंबर का कि भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक तथा राष्ट्रीय लघु उद्योग विकास लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? 5 अप्रैल 1992 और 1955, 2 अप्रैल 1990 और 1955, 5 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे और 1956, 2 अप्रैल 1990 और 1956, इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। तो सड़सठवां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, यानी 2 अप्रैल 1990 और 1955, ये बी वाला सही है। इसके बाद चलते हैं आगे अड़सठवें को देखिए, हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड, इसकी स्थापना 1960 में की गई थी, लेकिन कहाँ की गई थी आपको बताना है, रायगढ़, भोपाल, रांची या मुंबई, या इसमें से कोई नहीं। तो ये रायगढ़ होगा, आप भी जानते हैं, इसका जो विकल्प है ए वाला सही है। इसके बाद उनहत्तरवें को देखिए, कृषि एवं संवर्धित खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण तथा राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम, इन दोनों की स्थापना की अलग अलग तारीखें हैं, कौन कौन सी हैं इसमें से बताइए। तो 1986 और 1963 या 85 और 63, 86 और 68 या 85 और 68, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। तो उनहत्तरवां जो है इसका बी हो जाएगा 1986 और 1963, ये जो इसका इसमें विकल्प है वो सही है। तो 1986 और 19 1986 और 1963 वाला जो इसमें विकल्प है वो बी नहीं है बल्कि ए है, इसका जो ए वाला ऑप्शन है वो सही होगा। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ पर सत्तरवें प्रश्न को देखिए, एन निकोलसन की सिफारिशों से उन्नीस सौ सत्तावन में निम्नलिखित में से कौन सा टैक्स लागू किया गया था, ये पहला प्रश्न है। और चेलैया समिति की सिफारिशों से उन्नीस सौ बासठ में निम्नलिखित में से कौन सा कर लागू किया गया था, ये दूसरा प्रश्न है। दोनों के उत्तर नीचे लिखे हुए हैं। ये आप अगर देखें तो व्यय कर और निगम कर है, ब्याज कर और निगम कर है, व्यय कर और सीमा कर है, ब्याज कर और सीमा कर है, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज्यादा। ये आप देख रहे हैं, तो इसमें से कौन सा होगा, देखिए इसमें सी वाला होगा, व्यय कर और सीमा कर जो इसका होगा वही करेक्ट आंसर होगा, ये आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं 71 को देखिए, दक्षिण कोरिया और फ्रैंकफर्ट के शेयर मूल्य सूचकांकों के संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। तो सीमेक्स और नॉस्डॉक, इसके अलावा कोस्पी और नॉस्डॉक, सीमेक्स और मिडटैक्स। देखिए यहाँ थोड़ा सा डिसबैलेंस हो गया है अंग्रेजी और हिंदी वाला, इधर दोनों हिंदी का दे दिया है और उधर दोनों अंग्रेजी का, मतलब यहाँ ऊपर नीचे हो गया है। कोई बात नहीं, प्रश्न पूरे होंगे जितने भी हैं वो कंप्लीट होंगे। इसे देखिए 71 जो है इसमें कहा गया है कि दक्षिण कोरिया और फ्रैंकफर्ट के शेयर मूल्य सूचकांकों में से सही विकल्प का चयन कीजिए। तो सिमेक्स और नॉस्डॉक है, कोस्पी और नॉस्डॉक है, सिमेक्स और मिडटैक्स है, या कोस्पी और मिडटैक्स है। ये आपने ऊपर जो अंग्रेजी वाला है उसमें देख रखा है, यहाँ पर दिया हुआ है, ये ऊपर नीचे हो गया है। तो इसमें से कौन सा होगा 71 का, डी वाला हो जाएगा, ये कोस्पी और मिडटैक्स होगा।
मिड डैक्स होगा, इसका जो एग्जैक्ट नाम है ये डी वाला है। इसके बाद आगे चलते हैं 72 को देखिए। 72 में ये कहा गया है कि ऑक्सीजन वॉलेट की स्थापना कब की गई थी और India post payment bank Talkatora stadium में स्थित है, या स्टेडियम किस राज्य में है ये आपको बताना है। तो यहाँ प्रश्न में भी बहुत सारी जानकारी है, उसको ध्यान दीजिएगा। 72 का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, यानी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक जो है इसकी स्थापना 1 सितंबर 2018 में की गई थी। इसकी डेट याद कर लीजिएगा और बाकी 2004 और नई दिल्ली वाला जो ऑप्शन है वो इसमें परफेक्ट है। इसके बाद चलते हैं 73 की ओर। यहाँ पर देखिए 70 और 72 ऐसे दे, दे रखा है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर 73 को देखिए, यहाँ पर बैलेंस हो गया है। तो कहा गया कि घर्षण और स्नेहकों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है और शरीर की भाषा का अध्ययन ये विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है, ये दोनों चीजें आपको बतानी है। तो यहाँ अलग अलग चीजें, ट्राइबोलॉजी और हारोलॉजी कहा गया है, या की, कीमोमेट्रिक्स और हारोलॉजी कहा गया है, या फिर ट्राइबोलॉजी और काइनेस्थेटिक्स कहा गया है, या फिर कीमोमेट्रिक्स और काइनेस्थेटिक्स कहा गया है। इसमें जो विज्ञान है उसका, उसके विंग का नाम या उसकी जो ब्रांचेज है उसका नाम आपको बताना है। देख लीजिए, तो 73 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, यानी ट्राइबोलॉजी और काइनेस्थेटिक्स ये जो है इसमें सही होगा। इसके बाद 74 की ओर चलते हैं। 74 में ये कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस उपकरण की सहायता से ऊंचाई और कोण को मापा जाता है और निम्नलिखित में से किस उपकरण की सहायता से प्रकाश की तीव्रता को नापा जाता है। तो यहाँ साइक्रोमीटर और फोनोमीटर दिया है, क्वाड्रेंट और फोनोमीटर दिया है, साइक्रोमीटर और फोनोमीटर दिया है, क्वाड्रेंट और फोनोग्राफ दिया है। तो इसमें से कौन सा होगा? 74 को आप देख रहे हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी वाला होगा, क्वाड्रेंट और फोनोमीटर, ये वाला, ये आपने देखा। इसके बाद 75 को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? दाब का मात्रक पास्कल, ज्योति फ्लक्स का मात्रक यानी जो ल्यूमिनस फ्लक्स होता है उसका मात्रक ल्यूमेन, इसके बाद संवेग का मात्रक न्यूटन मीटर और वायुमंडलीय दाब यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर का जो मात्रक है वो कैंडेला। इसमें से सही कौन सा है देख लीजिए। तो दाब का पास्कल, ज्योति फ्लक्स का ल्यूमेन, इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। ई वाला होगा। ई का मतलब यह है कि एक से ज्यादा इसमें सही हो सकता है। कहने का मतलब क्या है कि इसमें सी वाला जो है न्यूटन सेकेंड वाला, यहाँ अगर गलत की बात की जाए तो इसमें संवेग का जो मात्रक दिया है और वायुमंडलीय दाब का जो मात्रक दिया है दोनों गलत है, बाकी दोनों ऊपर वाले सही है, तो इसीलिए ई वाले को चुना है कि एक से ज्यादा इसमें सही है। दाब का पास्कल और ज्योति फ्लक्स का ल्यूमेन ये सही है। यहाँ पर अगर आप देखें तो इसमें न्यूटन मीटर जो दिया हुआ है संवेग का, इसकी जगह पे न्यूटन सेकंड होगा और ज्योति तीव्रता का आप जानते हैं कि कैंडेला होता है, तो यहाँ वायुमंडलीय दाब का दे रखा है, ये आप समझ रहे हैं, तो इसमें दोनों गलत है और ई वाले को हम चुनते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ पर 76 को देखिए, अपवर्ती सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, यानी एक्सक्लूजन प्रिंसिपल जो होता है उसका प्रतिपादन किसने किया था और होलोग्राफी के आविष्कारक कौन थे। यहाँ पर दो साइंटिस्ट के नाम दिए हुए हैं, डब्ल्यू पाउली और डेनिस गैबर, इसके अलावा हेनरी बैकेरल और डेनिस गैबर, डब्ल्यू पाउली और रॉबर्ट ए मिलिकन या हेनरी बैकेरल और रॉबर्ट ए मिलिकन, इसमें से कौन से साइंटिस्ट है, कौन सा पेयर सही है देख, देखकर बताइए। तो 76 का ए वाला हो जाएगा डब्ल्यू पाउली और डेविस गैबर, इसमें जो ए वाला है वही सही है। इसके बाद चलते हैं आगे, 77 को देखिए, फाउंटेन पेन और क्रेस्कोग्राफ, इसके आविष्कारकों के नाम आपको बताने हैं। तो यहाँ वाटरमैन और सैमुअल कोल्ट का नाम आता है, इसके अलावा जॉन हैरिसन और सैमुअल, सैमुअल कोल्ट का नाम आता है। तो एक चीज़ आप देख लीजिए, क्रेस्कोग्राफ ये हमारे भारतीय जो वैज्ञानिक थे जगदीश चंद्र बसु, उनके द्वारा बनाया गया था। तो इसमें सी वाला या डी वाला हो सकता है, ए और बी नहीं होगा। अब देखकर बताइए कौन सा होगा। 77 को आप देख रहे हैं, इसका सी वाला होगा, वाटरमैन और जेसी बोस, जगदीश चंद्र बोस ये और सी वाला विकल्प वाटरमैन, यानी फाउंटेन के आविष्कारक कौन है, वाटरमैन है, और क्रेस्कोग्राफ का आप जानते हैं।
इसके बाद आगे चलते हैं, क्रेस्कोग्राफ किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है? पौधे की जो फीलिंग्स होती है, पौधे की जो एक्टिविटी होती है, उसको मीजर करने वाला ये इंस्ट्रूमेंट होता है। यहाँ पर अठहत्तरवें नंबर के प्रश्न को देख रहे हैं। इसमें कहा गया है कि तार विहीन संचार प्रणाली में निम्नलिखित में से किसका इस्तेमाल किया जाता है? मेसर यूज़ किया जाता है, लिडार यूज़ किया जाता है, लेजर यूज़ किया जाता है या एंटी लेजर यूज़ किया जाता है। इसमें से कौन सी चीज़ जो है उसको यूज़ करते हैं बताइए। तो 78 का जो करेक्ट आंसर है उसमें एंटी लेजर का इस्तेमाल किया जाता है, इसका जो डी वाला विकल्प है वो परफेक्ट है। इसके बाद 79 की ओर चलते हैं। यहाँ पर कहा गया कि जो भूमिगत पाइप होते हैं उनमें रिसाव का पता लगाने के लिए, मतलब लीकेज का पता लगाने के लिए निम्नलिखित में से किस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है और कार्बन डेंटिंग जो होती है उसमें कार्बन के किस समस्थानिक का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ दिया हुआ है राडार और सी फोर्टीन, यानी ये कार्बन का समस्थानिक है, और रेडियो सक्रियता और कार्बन फोर्टीन, इसके बाद राडार और कार्बन सिक्सटीन या रेडियो सक्रियता और कार्बन सिक्सटीन या इसमें से माफ़ कीजिएगा सिक्सटी, यहाँ पे सिक्सटीन नहीं है बल्कि सिक्सटी है। तो ये आपको बताना है कि कौन सा होगा। सेवेंटी नाइन को आप देख रहे हैं, इसका बी वाला होगा। रेडियो एक्टिविटी के सहारे जो रिसाव होता है उसका पता लगता है और ये कार्बन चौदह है जिसका उपयोग यहाँ पे रेडियो कार्बन डेंटिंग में किया जाता है। इसे आपने देखा 79 का कौन सा हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं अस्सीवें प्रश्न की ओर। यहाँ पर कहा गया कि इनर्ट गैस जो होती है यानी अक्रिय गैस, उसकी खोज किसने की थी और उत्प्रेरक की खोज किसने की थी, ये आपको बताना है। यानी यहाँ पे कैटलिस्ट के जो खोज करता है उसके भी नाम आपको चुनने हैं। तो विलियम रैमजे और जैकब बर्जीलियस होगा, या मोजले और जैकब बर्जीलियस होगा, या फिर विलियम रैमजे और सोरेनसन होगा, या मोजले और सोरेनसन होगा, या इसमें से कोई नहीं है, एक से ज्यादा होगा, देखकर बताइए। तो अस्सीवा जो है इसका करेक्ट आंसर ए वाला ही होगा, यानी विलियम रैमजे और जैकब बर्जीलियस, ये वाला जो विकल्प है ये परफेक्ट है। इसके बाद 81 को देखिए, किस पदार्थ के कारण कांच का रंग गहरा नीला होता है और किस पदार्थ के कारण कांच का रंग हरा होता है, ये पदार्थों के नाम आपको बताने हैं। तो कोबाल्ट ऑक्साइड और क्यूप्रस ऑक्साइड है, कैडमियम सल्फाइड और क्यूप्रस ऑक्साइड है। इसके बाद कोबाल्ट ऑक्साइड और सोडियम क्रोमेट है और कैडमियम सल्फाइड और सोडियम क्रोमेट है। इसमें से कौन सा यौगिक होगा बताइए, मतलब यौगिकों का जोड़ा होगा, ये आपको बताना है। तो इक्यासीवां जो प्रश्न है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि ये कोबाल्ट ऑक्साइड और सोडियम क्रोमेट होगा, जिसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। इसके बाद चलते हैं 82 की ओर। बयासीवें प्रश्न में कहा गया है कि तार और टेंट बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस पॉलीमर का यूज किया जाता है और रेनकोट बनाने के लिए किस बहुलक का इस्तेमाल किया जाता है, ये आपको बताना है। तो यहाँ जो बहुलक है यानी पॉलीमर से उनके नाम दिए हुए हैं, नायलॉन 66 है और बेकेलाइट है, टेरिलीन है और बेकेलाइट है, या नायलॉन छाछठ और पॉलीविनाइल क्लोराइड है, ये आप देख रहे हैं, यानी पीवीसी के बारे में कहा जा रहा है, और टेरिलीन और पीवीसी है, इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। तो बयासीवा जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला, ये टेरिलीन और यहाँ आप देख रहे हैं टेरिलीन और पॉलीविनाइल क्लोराइड है यानी पीवीसी। इसके बाद तिरासीवें को देखिए, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से किसका प्रयोग पॉलिश के निर्माण में किया जाता है और निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ द्रव अवस्था में नहीं पाया जाता है। तो स्नेहक तेल और नेप्था, इसके अलावा फ्यूल ऑयल और नेप्था, स्नेहक तेल और गैसोलीन, या फिर फ्यूल ऑयल और गैसोलीन, इसके जो विकल्प हैं आप देख रहे हैं, इसमें से कौन सा होगा। तो तिरासीवा जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी स्नेहक तेल और नेप्था, ये वाला जो इसका ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद 84 को देखिए, निम्नलिखित में से किस थर्मोप्लास्टिक का इस्तेमाल कॉन्टैक्ट लेंस को बनाने के लिए किया जाता है और निम्न में से किस रेशे को कृत्रिम रेशा कहा जाता है, ये भी बताना है। तो यहाँ पे एक्रिलिन ग्लास और पॉलिस्टर का नाम दिया है, पॉलीस्टाइरीन और पॉलिस्टर का नाम दिया है, एक्रिलिक ग्लास और रेयॉन का नाम दिया है और पॉलीस्टाइरीन और रेयॉन का नाम दिया है। इसमें से कौन सा होगा? तो एट्टी का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, यानी एक्रिलिक ग्लास, एक्रिलिक ग्लास और रेयॉन, ये वाला इसका विकल्प जो है वो सही होगा। इसके बाद आगे चलते हैं पचासीवें को देखिए। पचासीवें प्रश्न में कहा गया है कि यहाँ निम्नलिखित में से कौन सी औषधियां मस्तिष्क के लिए हाइपोथैलेमस के माध्यम से शरीर के ताप को नियंत्रित करती हैं और निम्नलिखित में से कौन सा मोम ऑयल शैल से प्राप्त किया जाता है, ये आप देख रहे हैं।
ये ऑयल शेल है, शेल नहीं है, ठीक है। तो ऑयल शेल से कौन सा मोम प्राप्त किया जाता है ये आपसे पूछा गया है। थोड़ा सा प्रश्न जो है इसमें अजीब ढंग से दे दिया है। फिलहाल इसमें से बताइए कौन सा होगा, प्रतिजैविक औषधियां और पैराफिन मोम होगा, प्रतिज्वर नाशक औषधियां होगा और पैराफिन मोम होगा, या फिर प्रति, प्रतिजैविक औषधियां और कार्नोबा मोम होगा, यानी यहाँ एंटीबायोटिक्स और एंटीपायरेटिक्स के बारे में कहा जा रहा है। तो प्रतिजैविक औषधियां और कार्नोबा मोम होगा या फिर प्रतिज्वरनाशी औषधियां और कार्नोबा मोम होगा, इसमें से कौन सा होगा? तो पचासीवा जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, यानी प्रतिज्वरनाशी और पैराफिन मोम, ये जो इसका आंसर है एंटीपायरेटिक्स ड्रग्स और पैराफिन वैक्स, ये वाला सही है। इसके बाद 86 को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि किस प्रकार के साबुन को बनाने के लिए उसमें रोगाणुरोधी विसंक्रामक पदार्थ जो है वो मिलाए जाते हैं। ये कपड़े धुलने वाला साबुन होता है, दाढ़ी बनाने वाला जो शेविंग क्रीम होता है वो होता है, या फिर बर्तन धोने वाले साबुन होते हैं, या पारदर्शी साबुन होता है, इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। तो 86 जो है इसका करेक्ट आंसर ई वाला हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। औषधीय साबुन बनाने के लिए उसमें रोगाणुरोधी विसंक्रामक पदार्थ मिलाए जाते हैं, तो यहाँ जो कोई भी विकल्प है वो परफेक्ट मैच नहीं कर रहा है, इसका ई वाला सही होगा। इसके बाद सतासीवें को देखिए, फूलों का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा में किया जाता है और जंतुओं और पादपों के जीवाश्म का अध्ययन ये जीव विज्ञान की किस शाखा में किया जाता है, दोनों चीजें आपको बतानी है। तो यहाँ लिखा हुआ है पोमोलॉजी और पेडोलॉजी, या एंथोलॉजी और पेडोलॉजी, पोमोलॉजी और पैलियोबायोलॉजी, या फिर एंथोलॉजी और पैलियोबायोलॉजी, या ई वाला विकल्प भी है, इसे आप देख रहे हैं। तो सत्तासीवा जो है इसका करेक्ट आंसर डी होगा, यानी एंथोलॉजी और पैलियोबायोलॉजी, ये जो डी वाला विकल्प है ये परफेक्ट है। इसके बाद चलते हैं आगे, अट्ठासीवें को देखिए, पौधे के किस भाग से मार्फिन प्राप्त की जाती है और अफीम का मुख्य अवयव क्या है ये आपको बताना है। तो तना और एट्रोपिन, अपरिपक्व फल और मार्फिन, फूल और हेरोइन, पका फल और मार्फिन, उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा, इसमें से देखकर बताइए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा, यानी अपरिपक्व फल और मार्फिन। इसके बाद नवासीवें प्रश्न को देखिए, साधारण मानव में कितने गुणसूत्र होते हैं और उसके बाद ये भी बताना है कि प्लाज्मा झिल्ली किस चीज से बनी होती है। तो गुणसूत्रों की संख्या आपको बतानी है, मतलब यहाँ जोड़े में नहीं बताना है, पूरा गिन कर एक काउंट करके बताना है। तो यहाँ लिखा हुआ है चौवालीस छियालीस चौवालीस छियालीस और उसके साथ साथ पदार्थ का नाम दिया है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, एंजाइम है और लिपिड है। इसमें से कौन सा होगा? तो नवासीवें का करेक्ट आंसर ई हो जाएगा। इसमें से कोई भी पेयर जो है वो करेक्टली मैच नहीं कर रहा है। कहने का मतलब यह है कि साधारण मानव में छियालीस गुणसूत्र होते हैं, अगर ऊपर नीचे हो जाते हैं तो विकृति आ जाती है। और प्लाज्मा झिल्ली की जो बाहरी और भीतरी परत होती है वो प्रोटीन से बनी होती है, जबकि बीच वाली जो परत होती है वो लिपिड और वसा से बनी होती है। तो यहाँ एक से ज़्यादा जो जोड़े हैं वो सही बैठ रहे हैं, इसलिए ई को चुना। यहाँ पे अगर देखें आप तो प्लाज्मा झिल्ली जो है उसमें प्रोटीन और लिपिड या वसा जो है दोनों पाए जाते हैं, इसे आपने देखा। इसके बाद नब्बे नंबर के प्रश्न को देखिए, इसमें कहा गया है कि कौन सा जैव उर्वरक नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कारक नहीं बनता है, राइजोबियम, एजेटोबैक्टर, एसेटोबैक्टर या नील हरित शैवाल, या इसमें से, इसमें से कोई नहीं या एक से ज़्यादा। इसमें देख लीजिए तो नब्बेवा जो है इसका ई वाला हो जाएगा, यानी एक से ज़्यादा या इसमें से कोई नहीं। देखिए नाइट्रोजन स्थिरीकारक जो उर्वरक है उसमें राइजोबियम का भी नाम आता है, एजेटोबैक्टर का नाम आता है, इसके अलावा एसेटोबैक्टर का नाम आता है और नील हरित शैवाल का नाम आता है। ये सब क्या है, ये स्थिरीकारक है। और यहाँ कहा है कि कौन सा नहीं होता है, तो इसमें से कोई नहीं होता है, इसलिए ई को चुना। इसके बाद इक्यानवे को देखिए, मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां होती हैं ये आपको गिनकर बताना है, और मानव के शरीर में कौन सा तत्व अधिक मात्रा में पाया जाता है ये भी आपको बताना है। तो इसमें से कौन सा होगा, अट्ठाईस हड्डियां और कैल्शियम होगा, छब्बीस हड्डियां और कैल्शियम होगा, अट्ठाईस और ऑक्सीजन होगा, छब्बीस और ऑक्सीजन होगा, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। तो इसका सी हो जाएगा, अट्ठाईस हड्डियां होती हैं और ऑक्सीजन होता है, ये आपने देखा।
इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पर कहा गया बानवे नंबर के प्रश्न में कि कौन सा एंजाइम प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में परिवर्तित करता है और वह एंजाइम कहाँ से निकलता है ये भी आपको बताना है। तो ट्रिप्सिन जो कि अग्न्याशय से निकलता है, पेप्सिन जो कि अग्न्याशय से निकलता है, ऐसा दिया हुआ है। इसके बाद ट्रिप्सिन और क्षुद्रांत यानी छोटी आंत जो होती है उससे निकलता है और पेप्सिन जो क्षुद्रांत वाला क्षेत्र है वहाँ से निकलता है। तो ये आपको बताना है कि पॉलीपेप्टाइड में कन्वर्ट करने का काम कौन सा एंजाइम करता है और वो कहाँ से निकलता है। देख लीजिए 92 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, ट्रिप्सिन और अग्न्याशय, ये वाला जो इसका विकल्प है ये सही है। इसके बाद 93 को देखिए, यहाँ पर नियासिन की कमी से कौन सा रोग होता है ये आपको बताना है और थायमीन की कमी से कौन सा रोग होता है ये आपको बताना है। तो विटामिनों का यहाँ पे केमिकल जो नाम होता है वो दिया हुआ है, vitamin E, A, B, C ऐसे हम लोग जानते हैं, लेकिन उनका जो रासायनिक नाम होता है वो भी आपको पता होना चाहिए, तो उस आधार पर दिया हुआ है। यहाँ पे पेलाग्रा और रतौंधी, सूखा रोग और रतौंधी, पेलाग्रा और बेरी बेरी, सूखा रोग और बेरी बेरी, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। तो 93 का जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा, पेलाग्रा और बेरी बेरी, इसमें से जो सी वाला विकल्प है वो सही। इसके बाद 94 को देखिए, यहाँ पर बिहार के राजकीय पशु और राजकीय वृक्ष का नाम आपको बताना है। तो देख लीजिए कौन सा होगा, बैल और बरगद होगा, नीलगाय और बरगद होगा, बैल, बैल और पीपल होगा, नीलगाय और पीपल होगा, या उपरोक्त में से कोई नहीं होगा। तो 94 का आप जानते हैं कि इसका बैल और पीपल होगा। यहाँ पे राजकीय पशु कौन है, बैल है, और जो राजकीय वृक्ष है वो पीपल है। कुछ लोगों ने कहा कि गौर होता है, तो गौर नहीं होगा, बैल होगा। गौर एक अलग चीज़ है, हालांकि वो भी गोवंशीय पशु ही होता है। कुछ लोग उसे इंडियन बाइसन कहते हैं, लेकिन बाइसन जो है वो भैंस प्रजाति के होते हैं, ये गोवंशी होता है। यहाँ देखिए पंचानवे नंबर का जो प्रश्न है, इसमें कहा जा रहा है कि बिहार की उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम की लंबाई क्या है। यहाँ बिहार राज्य से जुड़ा हुआ प्रश्न है। तो तीन सौ चौवन और चार सौ अड़तीस या तीन सौ पैंतालीस और चार सौ अड़तीस या तीन सौ चौवन और चार सौ तिरासी या उसी प्रकार से तीन सौ पैंतालीस और चार सौ तिरासी, सभी किलोमीटर में है और उसके अलावा ई वाला विकल्प हमेशा रहता है। तो 95 को आप देख रहे हैं, इसका डी वाला होगा, डी वाला जो विकल्प है वो सही। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ विधानसभा सीटों की संख्या और विधान परिषद सदस्यों की संख्या आपको बतानी है। संख्या दी हुई है दो सौ पैंतालीस और पचहत्तर, इसके बाद दो सौ तिरालीस और पचहत्तर, दो सौ पैंतालीस और अठहत्तर, दो सौ तिरालीस और अठहत्तर, इसमें से कौन सा होगा? तो 96 को आप देखिए, इसमें दो सौ तिरालीस और पचहत्तर वाला जो विकल्प है वो सही होगा। इसके बाद 97 को देखते हैं, यहाँ पर कहा गया कि बिहार में सर्वाधिक जो लिंगानुपात वाले जिले हैं और सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले जिले, उनके नाम आपको बताने हैं। तो गोपालगंज और शिवहर, मुंगेर और शिवहर, गोपालगंज और भागलपुर, मुंगेर और भागलपुर, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज्यादा, कौन सा होगा? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गोपालगंज और शिवहर। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो जिला है वो गोपालगंज है। कितना लिंगानुपात है? तो एक हज़ार इक्कीस है, यानी एक हज़ार पुरुषों पर इतनी महिलाएं हैं। और सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले जिले को देखें तो वो शिवहर है, वहां का जनसंख्या घनत्व आपने सेंसस देखा होगा तो उसमें अठारह सौ अस्सी दिया हुआ है। इस प्रकार से है, तो इसका पहला वाला ही सही है। इसके बाद 98 को देखिए, बिहार में सर्वाधिक साक्षरता दर वाले जिले और न्यूनतम साक्षरता दर वाले जिले का नाम आपको बताना है। तो रोहतास और किशनगंज है, सहरसा सहरसा वाला क्षेत्र है और किशनगंज है, रोहतास और पूर्णिया है, सहरसा और पूर्णिया है। तो आप जानते हैं कि रोहतास में सबसे ज्यादा है और पूर्णिया में सबसे कम है, ये ओवरऑल पूछ रहा है, महिला पुरुष अलग अलग नहीं। तो रोहतास और पूर्णिया यानी सी वाला जो इसका है वो सही होगा। 99 को देखिए, यहाँ पर कहा गया 99 में कि निम्नलिखित में से कौन सा क्रांतिकारी बिहार से संबंधित है? अंबिकाकांत सिंह, कार्यानंद शर्मा, खुदीराम बोस, जगदीश नारायण, या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज्यादा। तो देखिए यहाँ पे जितने भी यहाँ पे लिखे हुए हैं, मतलब जितने विकल्प आप देख रहे हैं, इन सभी बिहार के क्रांतिकारियों का स्वतंत्रता आंदोलन में एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है, ये सभी बिहार के ही थे। खुदीराम बोस के बारे में लोग कहते हैं कि बंगाली थे, तो उस समय जो बंगाल और बिहार वाला क्षेत्र था ये जुड़ा हुआ था। फिलहाल यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये ई वाला जो विकल्प है एक से ज्यादा वाला, ये इसमें सही है। खुदीराम बोस इसमें बंगाली थे, बाकी जो आपको दिख रहे हैं वो सब यहाँ पे बिहार के माने जाएंगे। खुदीराम बोस का जो टाइम था उस समय तक बंगाल से बिहार अलग हो चुका था, दिल्ली दरबार में ही अलग होने की घोषणा होती है, तो ये स्वतंत्र हो चुका था पहले ही।
यहाँ पे खुदीराम बोस को अलग कर दीजिए तो बाकी तीनों जो है यहाँ पे रहने वाले थे। इसके बाद आगे चलते हैं 100 को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि बिहार का कौन सा नृत्य महिला प्रधान लोक नृत्य है और मिथिला क्षेत्र में काफी ज्यादा फेमस है। बिहार का कौन सा लोकनाट्य भाई बहन से संबंधित है ये आपको बताना है। तो झिझिया और सामा चकेवा है। इसके अलावा करिया झूमर और सामा चकेवा है। तो देखिए जो भाई बहन से संबंधित नृत्य है वो सामा चकेवा है, ठीक है। तो इसमें सामा चकेवा वाले जो ऑप्शन है उन्हीं को देखिएगा, बाकी जो ये सी और डी है ये बर्बाद है, मतलब बेकार है, इसको मत देखिए। तो इसमें झिझिया नृत्य और सामा चकेवा और करिया झूमर और सामा चकेवा, इसमें से कौन सा होगा देख लीजिए। तो 100 का जो करेक्ट आंसर है वो करिया झूमर और सामा चकेवा यानी बी वाला होगा। इसमें महिला प्रधान लोक नृत्य कौन सा होता है? करिया झूमर होता है। हालांकि पुरुष भी इसको देखने के लिए आते हैं लेकिन उन्हें भगा दिया जाता है। यहाँ महिलाएं ही करती हैं और महिलाएं ही देखती हैं। इसके बाद आगे देखते हैं एक सौ एकवें नंबर के प्रश्न को, बिहार में किस विश्व प्रसिद्ध मेले को हरिहर क्षेत्र का मेला कहा जाता है? तो आप जानते हैं कि ये सोनपुर का जो कैटल फेयर होता है उसी को कहा जाता है। ये हरिहर क्षेत्र के मेले के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद बिहार बजट 2020-21 में ग्रामीण विकास विभाग और समाज कल्याण और पोषण विभाग के लिए कितने रुपए की धनराशि आवंटित की गई है? यहाँ धनराशि आपको बतानी है तो लिखा हुआ है छब्बीस हजार पाँच सौ अस्सी करोड़ और तेरह हजार पाँच सौ छह करोड़। इसी प्रकार से धनराशियों को इसमें अदल बदल कर लिखा हुआ है। तो कौन सा होगा देखकर बताइए। एक सौ दोवा जो है इसका करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा, यानी छब्बीस हजार अट्ठावन करोड़ रुपया और तेरह हजार पाँच सौ छह करोड़ रुपया जो है ये वाला सही है। इसके बाद एक सौ तीनवें को देखिए, इसमें कहा गया है कि बिहार बजट 2020-21 में पटना मेडिकल कॉलेज और अस्पताल यानी पीएमसीएच को 2025 तक कितने करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से विश्व स्तरीय अस्पताल में अपग्रेड किया जाएगा। यहाँ पर लागत लिखी हुई है पाँच हज़ार पाँच सौ चौवन, पाँच हज़ार चार सौ पचास सभी करोड़ में है। इसके बाद पाँच हज़ार चार सौ पाँच और पाँच हज़ार पाँच सौ चार इस प्रकार से लिखा हुआ है। तो एक सौ तीनवां जो है इसका करेक्ट आंसर होगा ई वाला। इसमें से कोई भी सही नहीं है या एक से ज़्यादा सही हो सकता है। तो एक से ज़्यादा कैसे होगा? यहाँ पे कोई भी नहीं होगा। सही बात क्या है? पटना मेडिकल कॉलेज और अस्पताल यानी पीएमसीएच को 2025 तक पाँच हज़ार पाँच सौ चालीस, पाँच हज़ार पाँच सौ चालीस करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से विश्व स्तरीय अस्पताल में अपग्रेड किया जाएगा। तो यहाँ पर कोई भी जो विकल्प है वो मैच नहीं कर रहा है। इसके बाद आगे चलते हैं एक सौ चारवें नंबर के प्रश्न को देखिए। मैथिली भाषा की प्रथम प्रदर्शित फिल्म का नाम आपको बताना है और वहाबी आंदोलन का केंद्र कौन सा क्षेत्र रहा था ये आपको बताना है। तो बताइए, पुनर्मिलन है और विक्रमशिला क्षेत्र है, कन्यादान है और विक्रमशिला है, पुनर्मिलन और सादिकपुर है, कन्यादान और सादिकपुर है, या इसमें से कोई नहीं या एक से ज्यादा। तो इसका डी वाला हो जाएगा। मैथिली भाषा की जो सबसे पहली प्रदर्शित फिल्म थी वो यहाँ पे अगर आप देखिए तो कन्यादान थी और सादिकपुर, यहाँ पे कन्यादान और सादिकपुर यानी डी वाला जो इसका ऑप्शन है वो सही होगा। इसके बाद एक सौ पांचवें नंबर के प्रश्न को देखिए। बिड़ला मंदिर पटना, नेपाली मंदिर हाजीपुर, विष्णुपद मंदिर मुंगेर और राम जानकी मधेपुरा, इसमें से कौन सा जो है वो सही है, मतलब सही मैच है, ये आपको बताना है। देख लीजिए तो एक सौ पांचवा जो है इसका ई वाला हो जाएगा, यहाँ ई वाला विकल्प इसका होगा। बिड़ला मंदिर जो है वो पटना में है, इसमें कोई संदेह नहीं है। नेपाली मंदिर जो है वो हाजीपुर में है, ये भी ठीक है। विष्णुपद मंदिर जो है ये मुंगेर में नहीं है बल्कि गया में है, यहाँ पे जो इसका स्थान दिया हुआ है वो गलत है। और बाकी राम जानकी को अगर आप देखें तो ये मधेपुरा में नहीं है बल्कि सीतामढ़ी में है। तो दो इसमें गलत है, दो सही है, यानी एक से ज्यादा सही है, तो ई वाले को हम चुनते हैं। इसके बाद एक सौ छह को देखिए, बिहार में कौन सा जिला नेपाल की सीमा को स्पर्श नहीं करता है और बिहार का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श नहीं करता है, ये दोनों जिलों के नाम आपको बताने हैं।
तो यहाँ देख लीजिए, सुपौल और गोपालगंज है, रोहतास और अररिया है, मधुबनी और सिवान है, इसके अलावा सीतामढ़ी और बक्सर है, इसमें से कौन सा होगा? देख लीजिए तो एक सौ जो है इसका रोहतास और अररिया हो जाएगा। यहाँ अगर आप देखें, रोहतास और अररिया। नेपाल की सीमा को स्पर्श करने वाले जो बिहार के ज़िले हैं, उसमें किशनगंज, अररिया, इसके अलावा सुपौल, मधुबनी, सीतामढ़ी, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण है। जबकि यूपी की सीमा को टच करने वाले जो ज़िले हैं, उसमें पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, भोजपुर, आरा वाला क्षेत्र, बक्सर, कैमूर, भभुआ वाला क्षेत्र जो है, ये सब इसमें शामिल। यहाँ तक हमने देखा। इसके बाद 107वें नंबर के प्रश्न को देखिए, हाजीपुर नगर और छपरा नगर, ये किन नदियों के तट पर स्थित है, ये आपको बताना है। गंडक और गंगा, फल्गु और गंगा, गंडक और सरयू, फल्गु और सरयू, इसमें से कौन सा होगा? तो इसका सी हो जाएगा, ये गंडक और जो सरयू वाला इसमें तट है उस पर स्थित है। इसके बाद 108वें में कहा गया है कि भागलपुर और औरंगाबाद ये किन उद्योगों के लिए संबंध रखते हैं? तो रेल इंजन की मरम्मत का काम और चमड़ा उद्योग, टसर रेशम और चमड़ा उद्योग, इसके अलावा रेशम रेल इंजन की मरम्मत और खनन उद्योग, टसर रेशम और खनन उद्योग, इसमें से कौन सा होगा? तो 108वां जो है इसका डी हो जाएगा, टसर रेशम और खनन उद्योग। भागलपुर का संबंध टसर रेशम से है और औरंगाबाद का संबंध यहाँ पे खनन उद्योग से है, इसे आप देख रहे हैं। चमड़े की अगर बात की जाए तो मोकामा, दीघा और गया वाला जो क्षेत्र है वो इसमें आता है। खनन उद्योग के बारे में औरंगाबाद का क्षेत्र आता है। इसके अलावा रेल इंजन की मरम्मत के मामले में अगर देखा जाए तो जमालपुर का नाम आता है और टसर रेशम के लिए भागलपुर, यहाँ हमने देखा। यहाँ आप देख रहे हैं कि बिहार में कौन से ज़िले एस्बेस्टस उत्पादन और डोलोमाइट के उत्पादन के लिए फ़ेमस है। मुंगेर और रोहतास, वाल्मीकि नगर और रोहतास, मुंगेर और पश्चिमी चंपारण, वाल्मीकि नगर और पश्चिमी चंपारण या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। इसमें आप विकल्प देख रहे हैं। तो एक जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुंगेर और रोहतास, यानी ए वाला, इसे हमने देखा। इसके बाद एक नंबर के प्रश्न को देखिए। यहाँ कहा गया है दसकथिया लोकनाट्य और पाला लोकनाट्य, ये जो लोक नाटिकाएँ हैं ये किससे संबंधित है? छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र या बिहार, या इसमें से किसी से नहीं? देख लीजिए। तो एक जो है इसका उड़ीसा हो जाएगा, यहाँ पे बी वाला विकल्प इसका सही है। इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिए ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। इसमें कहा जा रहा है कि अंडर रूट एट, यहाँ पे करणी में लिखा हुआ है under root eight, under root four और अंडर रूट टू, ये किसके इक्वल है ये आपको बताना है। तो करणी में जो लिखा होता है यहाँ पे अगर कोई भी संख्या ना लिखी हो तो दो होता है, ये वर्गमूल निकालने की विधि है। तो आठ का अगर आप वर्गमूल निकालेंगे तो ये टू अंडर रूट टू आएगा। इसी प्रकार से चार का निकालेंगे तो वो दो हो जाएगा, इस प्रकार से होगा। और उसके बाद अंडर रूट टू जो है वो करणी से बाहर नहीं आ सकता है, तो इस प्रकार से कुछ इसका स्ट्रक्चर बनेगा। और कुल मिलाकर इसका फाइनली जो आंसर है वो एक सौ ग्यारहवें का हो जाएगा, under root two minus two, इस प्रकार से इसे यहाँ पे लिखा जा सकता है। इसके बाद आगे चलते हैं एक सौ बारहवें को देखिए। यहाँ पर कहा गया दो पाइप पी और क्यू किसी टंकी को क्रमशः बारह मिनट और पंद्रह मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाते हैं, परंतु चार मिनट के बाद पी को बंद कर दिया जाता है। तो बताइए क्यू द्वारा कितना समय यहाँ ज़्यादा लिया गया, ये आपको बताना है। तो इसमें अगर आप कैलकुलेशन करेंगे, टंकी और पाइप वाला है, मतलब पहले कौन भरा और बाद में कौन भरा, तो इसका जो कैलकुलेशन करेंगे तो इसका आंसर बी वाला आएगा, यानी छः मिनट में ये पूरा छः मिनट जो है ये ज़्यादा समय लेता है, मतलब क्यू जो है यहाँ पे छः मिनट अधिक समय लेता है, जो ज़्यादा समय लिया है वही बताना था। इसके बाद एक सौ तेरहवें को देखिए, यहाँ पर कहा गया कि श्रेणी चार सात बारह बीस तीस तिरालीस और अट्ठावन, इसका अगला पद क्या होगा, यानी आगे वाला जो अंक है वो क्या होगा। तो यहाँ अगर आप इसमें अंतर और योग वाला सिद्धांत लगाएँ तो इसका जो करेक्ट आंसर है एक सौ तेरहवें का वो हो जाएगा छिहत्तर। यहाँ पे सेवेंटी सिक्स जो है अगला अंक होगा। इसमें अरेंज करके देखना पड़ता है कि बीच का डिफरेंस पूछ रहा है या फिर इसमें वर्क करके कुछ जोड़ना है, घटाना है या किसी से डिवाइड करना है। इस प्रकार से इसमें जो श्रेणी क्रम होता है उसको अरेंज किया जाता है। इसके बाद एक सौ चौदहवें नंबर के प्रश्न को देख लीजिए। इसमें कहा गया कि वृत्त पी और क्यू की त्रिज्याएँ क्रमशः टू पॉइंट फाइव रेशियो टू के अनुपात में है, मतलब दो दशमलव पाँच अनुपात दो के अनुपात में है। तो वृत्त पी और क्यू के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा।
मतलब दो वृत्त हैं, उनका जो त्रिज्या का रेशियो है वो दिया हुआ है और आपको उनके क्षेत्रफल का रेशियो पता करना है। तो वृत्त के क्षेत्रफल का अगर आप सूत्र जानते हैं तो यहाँ पर इसे आराम से निकाल लेंगे पाई आर स्क्वायर के आधार पे, जो सर्किल का यहाँ पे एरिया होता है तो इसके आधार पे आप कैलकुलेट करेंगे और इसमें जो रेशियो होगा वो कौन सा होगा, एक सौ चौदहवें का हो जाएगा डी वाला, यानी छः दशमलव दो पाँच और चार वाला। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ एक सौ पंद्रहवें को देखिए, एक रेलगाड़ी और प्लेटफार्म की लंबाई समान है, यानी जितनी लंबी ट्रेन है उतना ही लंबा प्लेटफार्म है। रेलगाड़ी पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलते हुए प्लेटफार्म को एक मिनट में पार कर लेती है और रेलगाड़ी की कुल लंबाई आपको मीटर में बतानी है। तो यहाँ प्लेटफार्म की लंबाई भी पूछ सकता है, रेलगाड़ी की भी पूछ सकता है। फिलहाल रेलगाड़ी की पूछा है तो बताइए इसमें से कौन सा होगा। इसको आप कैलकुलेट कीजिएगा तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा 625 मीटर। इसमें जो करेक्ट आंसर है वो 625, यानी इतना ही लंबा प्लेटफार्म भी है। इसके बाद एक सौ सोलहवें में आप देख रहे हैं कि एक परीक्षा में चौवन प्रतिशत जो विद्यार्थी हैं वो हिंदी में सफल होते हैं और बयालीस प्रतिशत जो विद्यार्थी हैं वो अंग्रेजी में असफल होते हैं। यदि बत्तीस प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में असफल होते हैं तो कितने प्रतिशत जो विद्यार्थी हैं वो दोनों विषयों में सफल होते हैं। यहाँ पे सफलता असफलता वाला जो प्रतिशत वाला होता है वो पूछा जाता है। तो इसमें अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो एक सौ सोलहवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा चौवालीस प्रतिशत। यहाँ जो इसका आंसर है वो चौवालीस हो जाएगा। इसके बाद एक सौ सत्रहवें को देखिए, इसमें कहा जा रहा है x plus one upon x is equal to five ऐसे दिया हुआ है। तो यक्स की power six plus one upon x की पावर सिक्स, इसकी वैल्यू क्या होगी ये आपको बताना है। मतलब इस प्रकार से दिया हुआ है यक्स प्लस एक बटे यक्स बराबर पाँच। तो यहाँ पर आप तिर्यक गुणा करके यक्स का मान निकाल सकते हैं, बहुत आराम से यक्स का मान निकल जाएगा। और यक्स का मान जब आप निकाल लेंगे तो उसको आप इसमें रख दीजिएगा, जहाँ पे यक्स लिखा हुआ है वहाँ रख दीजिएगा, तो इसका जो वैल्यू है वो प्राप्त हो जाएगा। थोड़ा सा कैलकुलेशन और गुणा भाग करना पड़ेगा क्योंकि पावर सिक्स है तो छह बार कम से कम आपको गुणा करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो एक सौ सत्रहवें का हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब यह है कि बारह हज़ार अंठानवे ये वाला। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ एक सौ अठारहवें नंबर के प्रश्न को देखिए। इसमें कहा जा रहा है कि टू की power two x minus y is equal to sixteen और टू की power x plus y is equal to thirty two ऐसे दिया हुआ है। तो यक्स वाई का मान आपको यहाँ बताना है, इस प्रकार से है। तो यहाँ पर अगर आप इसे ध्यान से देखें तो टू की power two x minus y दिया है और इधर अगर, अगर आप इसे कैलकुलेट करें तो सोलह को आप दो के पदों में लिख सकते हैं, दो यहाँ पे दो के जो मल्टीपल होते हैं उसके तौर पे लिख सकते हैं। दो का अगर आप चार बार गुणा करेंगे तो दो की घात यहाँ पे चार लिखेंगे, सोलह आ जाएगा, यानी दो की घात दो एक्स माइनस वाई है और बराबर दो की घात चार। अब यहाँ पे नीचे अगर बेस समान होता है तो उसको हटा देते हैं और ऊपर वाली घातें एक दूसरे के बराबर हो जाती हैं, ये घातांक का नियम होता है। तो दो एक्स माइनस वाई बराबर चार हो जाएगा, ये पहला इक्वेशन बन जाएगा। और ठीक ऐसे ही यहाँ पे इसी के आधार पर आप एक्स वाई का मान यहाँ पे निकाल सकते हैं। मतलब एक्स वाई की वैल्यू पूछा है तो आप चाहें तो इसको स्क्वायर करके निकाल सकते हैं, दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे तो भी निकल जाएगा, उस विधि से भी निकाल सकते हैं। बहुत सारे इसके मेथड है। फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा एक सौ अट्ठानवे का कौन सा, छः इसका जो आंसर है वो सही होगा। इसके बाद आगे चलते हैं एक सौ उन्नीसवें को देखिए। यहाँ पर कहा गया कि वर्ग ए का विकर्ण, मतलब एक स्क्वायर है, चतुर्भुज में कई प्रकार की आकृतियां होती हैं और उसमें जो वर्ग, वर्ग होता है उसमें चारों भुजाएं बराबर होती हैं, आप जानते हैं। तो वर्ग के विकर्ण भी आपस में बराबर होते हैं। यहाँ जो वर्ग होता है उसके विकर्ण आपस में इक्वल होते हैं। यहाँ अगर आप ध्यान से देखें तो वर्ग ए जो है इसका विकर्ण क्या है, ए प्लस बी है, और उस वर्ग का विकर्ण ज्ञात कीजिए जिसका कि क्षेत्रफल वर्ग ए के क्षेत्रफल से दोगुना है, यानी इससे दुगने क्षेत्रफल वाला एक और स्क्वायर है, उसका आपको विकर्ण पता करना है। तो यहाँ जो क्षेत्रफल का रूल होता है या सूत्र होता है उसके आधार पर आप कैलकुलेट करेंगे तो एक सौ उन्नीसवें का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी वाला, यानी under root two x plus y, ये इसका जो करेक्ट आंसर है उसे आप देख रहे हैं, डी वाला इसका सही है।
इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पर 120वें नंबर के प्रश्न को देखिए। जितेंद्र महेश की तुलना में दोगुनी तेजी से काम करता है यदि दोनों मिलकर किसी काम को 16 दिनों में समाप्त करते हैं तो जितेंद्र अकेले उस काम को कितने दिन में खत्म करेगा? यहाँ पे जो पहले खत्म करने और बाद खत्म करने वाला प्रश्न आता है उस तरीके का दिया हुआ है। तो इसमें एक जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? चौबीस दिन हो जाएगा, मतलब ये इतने समय में से समाप्त करेगा। इसे कैलकुलेट कीजिएगा। ये सब कैलकुलेशन वाले प्रश्न है जिन्हें कि आप आराम से कर सकते हैं अगर आपने रीजनिंग पढ़ रखी है तो, और मैथमेटिक्स बहुत सामान्य दर्जे की पूछी जाती है, इसमें बहुत ज़्यादा पेच नहीं होता है, तो थोड़ा बहुत अगर आपने प्रैक्टिस किया है तो आप आराम से इसमें से मैक्सिमम प्रश्न कर सकते हैं। इसके बाद एक सौ इक्कीसवें में यहाँ देखिए करंट अफेयर का मुद्दा आ गया। तो हाल ही में कि, किसने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव 2020 को संबोधित किया है और हाल में किस केंद्र शासित प्रदेश को भारत का पहला 100% जैविक केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है? यहाँ पर व्यक्ति का नाम दिया है नरेंद्र मोदी और लक्षद्वीप, या आदित्यनाथ और अंडमान निकोबार, या नरेंद्र मोदी और अंडमान निकोबार, या फिर योगी आदित्यनाथ और लक्षद्वीप, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। तो इसका हो जाएगा नरेंद्र मोदी और लक्षद्वीप। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा आजकल मोदी जी जो है वो उद्घाटन समारोह आयोजित कराते हैं, तो इनका हो जाएगा और लक्षद्वीप हो जाएगा, इसका ए वाला सही। इसके बाद चलते हैं आगे एक सौ बाईसवां, कोविड नाइन्टीन के चलते ऐसे, ऐसा सब हो रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ पर कहा गया कि हाल ही में किस टेलीकॉम कंपनी ने दुनिया का पहला सैटेलाइट आधारित नैरो बैंड जो आईओटी नेटवर्क है उसको लॉन्च किया है, और हाल ही में किस संस्था ने विकासशील देशों के लिए 9 बिलियन डॉलर की जो एपवैक्स नाम की पहल है उसका शुभारंभ किया है। इसमें दो अलग अलग प्रश्न हैं, तो आपको बताना ही है कि कौन सा होगा, बीएसएनएल और विश्व बैंक होगा, एयरटेल एयरटेल और विश्व बैंक होगा। इसके बाद बीएसएनएल और एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी होगा, या एयरटेल और एशियाई विकास बैंक होगा, या इसमें से कोई नहीं है, एक से ज़्यादा होगा। तो एक से ज़्यादा हो नहीं सकता। अब देखिए कौन सा होगा। एक सौ बाईसवें का हो जाएगा सी, यानी बीएसएनएल और एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, ये वाला इसका जो करेक्ट आंसर है उसे आप देख रहे हैं। इसके बाद 123 को देखिए, यहाँ पर कहा गया कि हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बिहार में कोइलवर पुल का उद्घाटन किया है, और हाल ही में किस राज्य में राष्ट्रीय दिव्यांग सशक्तिकरण केंद्र का उद्घाटन किया गया है, ये भी आपको बताना है। तो प्रकाश जावड़ेकर और आंध्र प्रदेश है, रमेश पोखरियाल और तेलंगाना है, अमित शाह और आंध्र है, इसके अलावा नितिन गडकरी और तेलंगाना है, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा, देख लीजिए। तो 123 जो है इसका डी वाला हो जाएगा, यानी नितिन गडकरी और तेलंगाना, ये वाला विकल्प इसका सही है। इसके बाद 124 को देखिए, हाल ही में किसे इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन का नया अध्यक्ष चुना गया है और किसे वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन का नया अध्यक्ष चुना गया है, ये भी आपको बताना है। तो यहाँ पे एनिका सोनेमस्टैम और जैक्स फॉन्टेन का नाम दिया है, इसके अलावा पीटर डॉसन और जेना वोल्ड्रिस का नाम दिया है, एनिका सोनेमस्टेम और जेना वोल्ड्रिस का नाम दिया है और पीटर डॉसन और जैक्स फॉन्टेन का नाम दिया है। इसमें आप देख रहे हैं कौन सा होगा। तो 124 का जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा, यानी एनिका सोनेमस्टेम और जेना वोल्ड्रिस, जो सी वाला विकल्प है वो सही है। इसके बाद 125 को देखिए, हाल ही में शेख सबा शेख सबा अल खालिद ये जो है इन्हें किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है, ये देश का नाम आपको बताना है। और विश्व आर्थिक मंच 2021 की वार्षिक बैठक जो है वो कहाँ आयोजित की जाएगी ये भी आपको बताना है। इसमें दो अलग अलग चीजें हैं, तो यहाँ स्थान का नाम ही कुल मिलाकर देखना है। पेयर बना हुआ है कुवैत और स्विट्जरलैंड है, ओमान और स्विट्जरलैंड है, इसके अलावा ओमान और सिंगापुर है, कुवैत और सिंगापुर है, या इसमें से कोई नहीं है एक से ज़्यादा, देख लीजिए। तो 125 का जो करेक्ट आंसर है वो कुवैत और सिंगापुर हो जाएगा, यानी डी वाला, ये वाला इसका विकल्प है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 126 को देखिए, यहाँ पर कहा गया कि हाल ही में नरेंद्र सिंह तोमर ने कितने राज्यों में हनी फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन कार्यक्रम का शुभारंभ किया है, और हाल ही में भारतीय आईटी उद्योग के जनक फकीर चंद्र कोहली का निधन हो गया, ये किस आईटी कंपनी के संस्थापक थे, ये आपको बताना है। तो पांच यहाँ संख्या दी हुई है, मतलब कितने राज्यों में किया है, तो राज्यों की संख्या है पांच और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ये कंपनी का नाम है, इसके अलावा चार और विप्रो, तीन और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज़, इसके अलावा दो और विप्रो, मतलब विप्रो और टा, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज जो है उनका नाम दिया हुआ है। देख लीजिए इसमें से कौन सा होगा। तो 126 जो है इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, यानी पाँच और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। इसके बाद 127 को देखिए, इसमें कहा गया कि हाल ही में किसे भारतीय सेना का नया इंजीनियर इन चीफ अपॉइंट किया गया है और हाल ही में किसे आईसीसी का नया अध्यक्ष चुना गया है। तो यहाँ पे जनरल हरपाल सिंह और शशांक मनोहर का नाम आता है, जनरल राजीव चौधरी और ग्रेग बार्कले का नाम आता है, जनरल हरपाल सिंह और ग्रेग बार्कले हैं। इसी प्रकार से विकल्प दिया हुआ है, इसे आप देख रहे हैं। तो 127 का सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि जनरल हरपाल सिंह और ग्रेग बार्कले, ये दो जने हैं। इसके बाद 128 को देखिए, टाइगर रिजर्व, हाल ही में किस टाइगर रिजर्व ने बाघों की आबादी को दोगुना करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार टी एक्स टू, ये टी इंटू टू है असल में, यक्स नहीं है बल्कि वो मल्टीप्लाई है, तो यहाँ पे इस पुरस्कार को जीता है। ये पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, दुधवा है, जिम कार्बेट है या बुक्सा है, इसमें से कौन सा है या कोई नहीं है, देख लीजिए। तो 128 का ये हो जाएगा, ये पीलीभीत का टाइगर रिजर्व है जो कि यहाँ पे इस पुरस्कार को जीता है। इसके बाद 129 को देखिए, इसमें कहा गया है कि हाल ही में किस राज्य में पूर्वोत्तर के पहले गाय अस्पताल का उद्घाटन किया गया है। और उसके बाद ये भी कहा गया है कि हाल ही में किसे उमंग ऐप का अंतर्राष्ट्रीय वर्जन ये किसके किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, ये भी आपको बताना है। मतलब कहने का तात्पर्य है कि पहले तो जो काऊ हॉस्पिटल है ये किस राज्य में पूर्वोत्तर के पहले अस्पताल के तौर पे खोला जाएगा और उमंग एप्लीकेशन जो है इसका अंतर्राष्ट्रीय वर्जन किस किस व्यक्ति के द्वारा लॉन्च किया गया है ये आपको बताना है। तो मणिपुर और राजनाथ सिंह है, त्रिपुरा और नितिन गडकरी है, या फिर मेघालय और एस जयशंकर है, या असम और रविशंकर प्रसाद है, इसमें से कौन सा है? तो 129 जो आप देख रहे हैं इसका डी होगा, असम और रविशंकर प्रसाद। ये जो गौ अस्पताल खोला जाएगा ये असम में खोला जाएगा और ये उमंग का जो यहाँ अंतर्राष्ट्रीय वर्जन लॉन्च किया गया है रविशंकर प्रसाद जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ वन वन थर्टी को देख लीजिए। 130 में कहा गया है कि हाल ही में उत्तराखंड के किस जिले में भारत का पहला मॉस गार्डन स्थापित किया गया है और हाल ही हाल ही में किस देश ने पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की है। तो देहरादून और जापान का नाम आता है, अल्मोड़ा और इटली का नाम आता है, इसके अलावा नैनीताल और सऊदी अरब है, हरिद्वार और इंडोनेशिया है और उपरोक्त में से कोई नहीं है, एक से ज़्यादा का भी विकल्प आपके पास मौजूद है। तो इसमें से कौन सा होगा? वन थर्टी को आप देख रहे हैं, इसका हो जाएगा सी वाला नैनीताल और सऊदी अरब। नैनीताल और सऊदी अरब वाला जो विकल्प है वो एकदम सही है। इसके बाद चलते हैं आगे 131 को देखिए, हाल ही में किस शहर को प्लास्टिक मुक्त करने के लिए अनोखा प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट खेला गया और हाल ही में किसे मुख्य सूचना आयुक्त अपॉइंट किया गया है? तो इंदौर और विमल जुल्का, इंदौर और यशवर्धन सिन्हा, भोपाल और विमल जुल्का, भोपाल और यशवर्धन सिन्हा, या उपरोक्त में से कोई नहीं है एक से ज़्यादा। तो 131 को आप ध्यान से देखिएगा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो इंदौर और यशवर्धन सिन्हा होगा, यानी इसका जो ऑप्शन है वो बी वाला सही है। इसके बाद वन को देखिए, यहाँ पर कहा गया कि हाल ही में किसे चौथे इंडिया एनर्जी फोरम का उद्घाटन किया गया है। कहने का मतलब यह है कि किसके द्वारा चौथे इंडिया एनर्जी फोरम का उद्घाटन किया गया है और निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सब्जियों के निश्चित आधार मूल्य को तय करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। सब्जियों का निश्चित आधार मूल्य तय करने वाला राज्य कौन सा है, देख लीजिए। तो यहाँ योगी आदित्यनाथ और तमिलनाडु का दिया हुआ है, नरेंद्र मोदी और राजस्थान, नरेंद्र मोदी और केरल, केरल या योगी और गुजरात, इसमें से कौन सा होगा? तो 132 को जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर सी वाला होगा, यानी नरेंद्र मोदी और केरल, ये वाला विकल्प इसका होगा। 133 को देखिए, यहाँ पर कहा गया night of the restless spirits, Night of the restless spirits stories from 1984 ये एक किताब का नाम है। अब इसका विमोचन किया गया है और इसके लेखक के ना, का नाम आपको बताना है। तो अरविंद अडिगा के द्वारा लिखा गया है, अमृता प्रीतम के द्वारा या सरबप्रीत सिंह के द्वारा या सलमान रुश्दी के द्वारा, या इसमें से किसी के द्वारा नहीं, बताइए। तो 133 जो है इसका हो जाएगा सरबप्रीत सिंह, इनके द्वारा इसको लिखा गया है। इसके बाद 134 को देखिए, यहाँ पर कहा गया कि हाल ही में किस बैंक ने Japan bank for international cooperation के साथ एक बिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं और हाल ही में किसे बोलीविया का राष्ट्रपति अपॉइंट किया गया है। यहाँ नीचे विकल्प आप देख रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और लुइस एरसे, या बैंक ऑफ इंडिया और लुइस एरसे, या फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और जिनाइन एनेज, या बैंक ऑफ इंडिया और जिनाइन एनेज। यहाँ पर विकल्प आप देख लिए, इसमें से कौन सा होगा? 134 का हो जाएगा ए वाला, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और लुइस एरसे, ये इसका करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद 135 को देखिए, इसमें कहा गया है कि हाल ही में देश में एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक, ये एक इंडेक्स है, इसमें कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर आया है और किसे सेशल्स का राष्ट्रपति चुना गया है। दो अलग अलग चीजें हैं, तो यहाँ राजस्थान और डैनी फॉरे का नाम आता है या गुजरात और बावेल राम केलावन का नाम आता है। इसके अलावा असल में इनका नाम राम खेलावन रहा होगा और यहाँ थोड़ा सा इसको बना दिया गया है। इसके बाद पंजाब और डेनी फॉरे ये है और हरियाणा और बावेल राम कलावन ये दिया हुआ है। अब इसमें से बताइए कौन सा होगा? 135, तो 135 का डी हो जाएगा हरियाणा और बावेल राम कलावन। राम कालावन का रजिस्टर्ड नाम है, लेकिन प्रायः ऐसे जो नाम होते हैं इसमें राम खिलावन होता है। फिलहाल यहाँ पे 136 को देखिए, यहाँ कहा गया कि हाल ही में आईआईटी ने, मतलब कौन सा आईआईटी है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, जिसने कि मोज़ेक माइक्रो प्रोसेसर को बनाया है और हाल ही में विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर को मनाया गया है। इस दिवस का जो थीम था वो क्या था ये आपको बताना है। तो ये आईआईटी मद्रास है और पर्यटन और ग्रामीण विकास ये इसका थीम था, या आईआईटी रुड़की है और पर्यटन और शहरी विकास इसका थीम था। इसी प्रकार से रुड़की और मद्रास वाले ऑप्शन में सी और डी को आप देख रहे हैं। इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा देख लीजिए 136, तो 136 का हो जाएगा ए वाला, यानी आईआईटी मद्रास और पर्यटन और ग्रामीण विकास, मतलब आईआईटी मद्रास के द्वारा इसको डेवलप किया गया है और इसका थीम आप देख लीजिए सत्ताईस सितंबर को जो विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया, पर्यटन और ग्रामीण विकास। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ 137 को देखिए, इसमें कहा गया है कि रूसी ग्रैंड प्रिक्स 2020 ये किसने जीता है और विश्व जोखिम रिपोर्ट 2020 जो है इसमें भारत की पोजीशन क्या है ये आपको बताना है, मतलब ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट के बारे में कहा जा रहा है। तो यहाँ नीचे विकल्प दिया है 137 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, यानी वॉल्टेरी बोटास और नवासीमा। यहाँ पे अगर आप देखें तो वॉल्टेरी बोटास जो है ये ग्रैंड प्रिक्स को जीतने वाले व्यक्ति हैं और नवासीमा जो यहाँ पे रैंक है वो भारत को प्राप्त हुआ है। इसके बाद चलते हैं 138 की ओर। यहाँ पर कहा गया कि हाल ही में किस राज्य में एकीकृत पोर्टल यू राइज का शुभारंभ किया गया है और हाल ही में किसे एसर इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। दो अलग अलग चीजें हैं, तो आंध्र और वरुण धवन है, मध्य प्रदेश और शाहरुख खान है, हिमाचल प्रदेश और सलमान खान है, या उत्तर प्रदेश और सोनू सूद है। इसमें से किसका होगा देख लीजिए। तो 138 जो है ये उत्तर प्रदेश और सोनू सूद का होगा। आजकल सारे अभिनेता फीके पड़ गए हैं और समाज सेवा जो है वो हावी हो गई, इन्होंने काबिल तारीफ काम किया। इसके बाद आगे चलते हैं 139 को देखते हैं। हाल ही में किसे ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक के तौर पे अपॉइंट किया गया है? किस व्यक्ति को अपॉइंट किया गया है? रजत सूद को, एस गोपाल को, सौरभ कुमार को, श्रीकांत गोस्वामी को, या इसमें से किसी को भी नहीं? देख लीजिए। तो 139 का हो जाएगा रजत सूद, यानी ए वाला ऑप्शन इसका परफेक्ट है। इसके बाद 140 को देखिए, इसमें कहा गया कि हाल ही में किस संस्था एडवेंचर हाल ही में किस संस्था एडवेंचर्स पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए उत्तराखंड सरकार के साथ समझौता की है? ये संस्था कौन सी है? इस संस्था का नाम आपको बताना है। तो सीमा सुरक्षा बल है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल है, इसके अलावा केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स है या भारत भारत तिब्बत सीमा पुलिस है। इसमें से कौन सा पुलिस बल है या रक्षा दस्ता है, कौन सा होगा? तो 140 का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला। ये भारत तिब्बत जो सीमा पुलिस है उसके साथ उत्तराखंड सरकार ने समझौता किया है। यहाँ पर डी वाला विकल्प इसका सही है। इसके बाद 141 को देखते हैं, किस राज्य ने भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है और भारत का इक्यावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 20 से लेकर 28 नवंबर 2020 को कहाँ आयोजित किया गया, ये भी आपको बताना है। यहाँ लिखा है जाएगा, तो अब किया जा चुका है, तो ये कहाँ पर किया गया ये स्थान आपको बताना है। देख लीजिए, महाराष्ट्र और यूपी, गुजरात और एमपी, इसके अलावा एमपी नहीं एमपी, और उसके बाद हरियाणा और जम्मू कश्मीर, इसके अलावा राजस्थान और हरियाणा। इसमें से कौन सा विकल्प होगा? तो 141 को आप देख रहे हैं, इसका ई वाला हो जाएगा, इसमें से कोई भी नहीं या एक से ज़्यादा, तो एक से ज़्यादा हो नहीं सकता, कोई वाला, कोई जो सही नहीं है उसका विकल्प आप सही मान सकते हैं। यहाँ पे दिल्ली और गोवा होगा, मतलब यहाँ पे महिला व्यापार केंद्र ये दिल्ली और जो फिल्म महोत्सव है वो गोवा में आयोजित किया गया था। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ पर 142 को आप देख रहे हैं, इसमें केविन मेयर ने सीईओ पद के लिए इस्तीफा दे दिया है। तो ये किस कंपनी में काम कर रहे थे जहां से इन्होंने इस्तीफा दिया? टिकटॉक में, वी चैट में, यूसी ब्राउजर में या लाइकी में, किसमें इनका योगदान था ये आपको बताना है। तो 142 को आप देखिए, इसका टिकटॉक हो जाएगा। टिकटॉक की आजकल बुरी गति हो गई है, तो यहाँ से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसके बाद 143 को देख लीजिए, इसमें कहा गया है कि हाल ही में दिल्ली राज्य सरकार ने किस अभियान को शुरू किया है? तो स्वस्थ शरीर समृद्ध शरीर, या स्वस्थ शरीर और समृद्ध दिमाग, या स्वस्थ शरीर और स्वस्थ दिमाग, या स्वस्थ शरीर और स्वस्थ दिल, इसमें से कौन सा होगा? तो ये सी वाला होगा, स्वस्थ शरीर और स्वस्थ दिमाग, ये दो चीजें इसमें शामिल हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर अगला अगर आप देखिए तो एक सौ में कहा गया कि हाल ही में किसे एसबीआई म्यूचुअल फंड के नए एमडी और सीईओ के तौर पे अपॉइंट किया गया है और कौन सा राज्य प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में सबसे पहले स्थान पर है। यहाँ दो अलग अलग चीजें हैं, विकल्प आप देख रहे हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विनय टोन्स और तमिलनाडु। यहाँ पे अगर आप देखिए तो विनय टोन्स और तमिलनाडु वाला जो विकल्प है वो परफेक्ट है। इसके बाद देखिए यहाँ एक सौ पैंतालीसवां जो प्रश्न है इसमें कहा जा रहा है कि हाल ही में किस रेलवे डिवीजन ने बैगेज सैनिटाइजेशन और रैपिंग मशीन इसको स्थापित किया है और हाल ही में किसे भारतीय ऊर्जा विनिमय के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के पद से इस्तीफा देने के लिए जाना जाता है। तो यहाँ दो अलग अलग चीजें हैं। यहाँ देख लीजिए कहाँ पर स्थापित की गई है मशीन, रैपिंग मशीन और सैनिटाइजेशन की। यहाँ नीचे विकल्प दिया है तो 145 का जो करेक्ट आंसर है वो अहमदाबाद रेलवे डिवीजन और राजीव श्रीवास्तव हो जाएगा। यहाँ इस्तीफा देने वाले व्यक्ति राजीव श्रीवास्तव है और ये अहमदाबाद का रेलवे डिवीजन है, सी वाला इसका सही है। इसके बाद 146 को देखिए, यहाँ पर कहा गया कि हाल ही में किसे बायल इंटरनेशनल चेस फेस्टिवल में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है और हाल ही में किसे घरेलू रेटिंग एजेंसी आईसीआरए ने अपना एमडी और ग्रुप सीईओ के तौर पे नियुक्ति दी है, अपॉइंटमेंट दी है। यहाँ पे व्यक्ति का नाम दिया है पी हरिकृष्ण और नरेश टक्कर का नाम है। इसके अलावा विश्वनाथन आनंद और एन शिवरामन का नाम है, विश्वनाथन आनंद और नरेश टक्कर का नाम है। इसके अलावा पी हरिकृष्ण और एन शिवरामन का नाम है। इसमें से कौन से व्यक्ति होंगे? तो 146 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि पी हरिकृष्ण और एन शिवरामन। इसके बाद 147 को देखिए, इसमें कहा गया कि हाल ही में किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया निजी सचिव अपॉइंट किया गया है और किसे पेटीएम मनी का सीईओ नियुक्त किया गया है। दो अलग अलग चीजें हैं, नाम बताइए इसमें से किसका होगा? तो इसमें से हो जाएगा आपका हार्दिक सतीश चंद्र और वरुण श्रीधर का नाम, यानी इसमें से विकल्प कौन सा होगा? बी वाला सही होगा। इसके बाद आगे चलते हैं, 148 को देखिए, हाल ही में कौन सा खिलाड़ी टेस्ट क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाला सातवां गेंदबाज बन गया है और हाल ही में किसे भारतीय नौसेना अकेडमी का कमांडेंट अपॉइंट किया गया है? यहाँ नीचे नाम दिया है कोर्टनी वाल्स और दिनेश के त्रिपाठी का। स्टुअर्ट बॉक्स, माफ कीजिएगा, स्टुअर्ट ब्रांड और दिनेश के त्रिपाठी या कोर्टनी वाल्श और इसके अलावा एम ए हम्पी होली, इसी प्रकार से स्टुअर्ट ब्रांड और एम ए हम्पी होली का नाम दिया हुआ है। तो इसमें से कौन से होंगे देख लीजिए। 148 का डी हो जाएगा, स्टुअर्ट ब्रॉड और एम ए हम्पी होली, जो डी वाला ऑप्शन है वो इसमें सही है, डी वाला विकल्प है। इसके बाद 149 को देखिए, इसमें कहा गया है कि विश्व हेपेटाइटिस दिवस 28 जुलाई 2020 को मनाया गया, डेट भी याद रखिएगा। अब इसका थीम पूछा गया है, तो hepatitis free future, hepatitis free body, hepatitis free person या हेपेटाइटिस फ्री लाइफ, इसमें से कौन सा थीम होगा बताइए। तो 149 का करेक्ट आंसर हो जाएगा हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर, यानी हेपेटाइटिस मुक्त भविष्य, ए वाला इसका सही है। लास्ट 150 इसको देखते हैं, इसमें कहा गया कि हाल ही में पूर्व राष्ट्रपति बेंजामिन उमकापा, इनका देहांत हो गया है, ये किस देश से संबंधित है ये आपको बताना है। तो आप जानते हैं, इसमें आपने करंट अफेयर में पढ़ा होगा, तंजानिया से इनका संबंध था, डी वाला इसका परफेक्ट। यहाँ तक हमने इसे कंप्लीट किया है और तब तक के लिए नमस्कार।